जी CFAP 06 आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। बेसिकली ये एक समझ लीजिए हमारा प्रैक्टिस सेशन है Code of Ethics के ऊपर, क्योंकि Code of Ethics के जो आपको लेक्चर शेयर किए गए थे उनमें आपको कंसेप्ट्स के साथ लिंक करके बता तो दिया, दिया गया था कि आपने कौन कौन से प्रैक्टिस करने क्वेश्चंस, लेकिन कुछ स्टूडेंट को इशू ये आ रहा था कि सर आप हमें ना एक दफ़ा एक कंप्लीट अप्रोच बता दें, हमने क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है। यानी एक तो हमें समझ लग जाती है क्वेश्चन की, लेकिन उसको प्रेजेंट कैसे करना है ये नहीं पता। या समटाइम ऐसा भी होता है कि जी क्वेश्चन को पढ़ के जो हमारे जहन में सोल्यूशन आता है, जब हम आई कैप का सोल्यूशन देखते हैं तो उसमें चीज़ें डिफरेंट लिखी होती है और बिल्कुल ऐसी लिखी होती है जो जहन की वहम गुमान में भी नहीं होते। तो हमें कैसे पता चलेगा हमने क्वेश्चन को एनालाइज कैसे करना है कि उसने पूछा क्या है असल में, एग्जैक्ट इशू क्या है, और फिर उसको प्रेजेंट कैसे करना। तो इसी हमारा जो सारा फोकस होगा इस लेक्चर का वो ये होगा कि हमने Code of Ethics के क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है। लेकिन याद रखिएगा, मैं यहाँ पे क्लियर कर दूँ, एक्सपेक्टेशन गैप ना होता कि मेरा और आपका, इस लेक्चर में हम Code of Ethics की रिवीजन नहीं करने जा रहे हैं, Code of Ethics की रिवीजन करने, और इस लेक्चर का basic purpose Code of Ethics के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना नहीं है। हालांकि इसमें Code of Ethics के क्वेश्चन डिस्कस होंगे, लेकिन असल मकसद हमारा क्या होगा, ये सीखना कि हमने Code of Ethics के क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है। यानी ये नहीं होगा कि मैं सिर्फ आपको क्वेश्चन कहूँगा जी ये क्वेश्चन है, इसमें ये चीज़ डिस्कस हो रही है और ये करना है, नहीं, ये बेसिकली वन वे नहीं है। अगर प्रैक्टिस सेशन होता ना, ये सिर्फ प्रैक्टिस सेशन होता तो मैं आता आपको क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूट करता, सामने क्वेश्चन आपके आ जाता और मैं उसको रीड करके आपको बताता कि इसमें ये करना है, इसमें ये करना है, इसमें ये करना है। सिर्फ प्रैक्टिस क्वेश्चन होता ना तो इतनी यूटिलिटी ना होती, बल्कि हमारा पर्पस क्या है, पहले हमने सीखना है क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है, फिर आपके सामने पास्ट पेपर के क्वेश्चन आएंगे वन बाय वन, कुछ मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं और आप खुद उनको सॉल्व करें, मैं नहीं करूँगा, आप, मैंने आपको अप्रोच बतानी है, उसके बाद आप उसको सॉल्व करेंगे और मैंने सिर्फ आपकी ट्यूनिंग करनी है, इवेल्युएट करना है कि आप सही जगह पे पहुंच रहे हैं कि नहीं, और सही जगह पे अगर नहीं पहुंच रहे तो क्यों नहीं पहुंच रहे, समझ। तो इसमें आपकी पार्टिसिपेशन मुझे ज़्यादा रिक्वायर्ड है, ख़ास तौर पे लेक्चर के दूसरे हिस्से में जब मैं अप्रोच आपको सिखा चुका होगा और हम पास्ट पेपर की तरफ जाएंगे तब। इस लेक्चर को मैंने दो बड़े हिस्सों में डिवाइड किया है। एक हिस्से में मैं आपको गाइड करूंगा कि आपने क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है, और फिर दूसरे हिस्से में इसकी प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन होगी, आप खुद उस, उन क्वेश्चंस को हैंडल कर रहे होंगे और मैं वैल्यूएशन कर रहा हूँ।
सो स्टार्ट करते हैं। हम सीखने क्या जा रहे हैं, how to solve case study of code of ethics, जो कि आपको पता है कि कंफर्म टेस्टिंग होती है इसकी, कम से कम 10 नंबर का कंफर्म क्वेश्चन होता है Code of Ethics का। और कभी कभार इसके साथ कभी कभार कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कुछ कंसेप्ट्स पूछ लेता है। वो छोटे से कंसेप्ट है जो ऑडिट से रिलेटेड है। Basically code of corporate governance तो बहुत बड़ा ना, उसमें और भी चीज़ें हैं, लेकिन सिर्फ ऑडिट से रिलेटेड जो कंसेप्ट है समटाइम वो पूछ लेता है। तो वो भी मुझे एंड पे याद करवाइएगा, मैंने आपके साथ शेयर करना है। प्री रिक्विजिट्स क्या है, यानी इस क्लास, इस लेक्चर का फ़ायदा उठाने से पहले आपको क्या कुछ आपके पास होना चाहिए, ये चीज़ें जहन में रखें, वरना लेक्चर देखने का कोई फ़ायदा नहीं है। पहली चीज़, आपने Code of Ethics को रीड भी कर लिया हो और इसको हाईलाइट भी कर लिया हो। कितने स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कम से कम एक दफ़ा पूरा Code of Ethics रीड कर लिया है, और कितने ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हाईलाइट भी कर लिया है। अब क्या था, मैंने वो वीडियो में हाईलाइटिंग करवाई थी आपको, आपने कर लिया हाईलाइटिंग, गुड। फिर इसके बाद कुछ पेज नंबर हैं, तीन पेज हैं, page number Code of Ethics page number 10, 68 और 124। इनके साथ आपको वेरी फेमिलियर होना चाहिए। आपकी समझ लीजिए फिंगर टिप्स पे ये तीन पेजेस होने चाहिए, ठीक है। बल्कि मैंने तो आप वो हाईलाइट कर लें किसी तरीके से, उसको फोल्ड कर लें, उसके साथ कुछ कुछ अटैच कर लें पेज वगैरह। और इनमें भी सेक्शन 310 और 400 अहम है, ठीक है। अब ज़रा आप Code of Ethics अपने सामने रखें, जिनके पास फिजिकल सॉफ्ट कॉपी है, चलिए सॉफ्ट कॉपी में देख लें, मैं भी अपना Code of Ethics सामने रखता हूं कि ये पेजेस हैं क्या, ये पेजेस हैं क्या। पेज 10 है, पेज 10 क्या है जी? अच्छा, इन तीनों पेजेस में क्या चीज़ कॉमन है बता सकते हैं? कंटेंट। ये लिस्ट है, हाँ देखिए लिस्ट है, आपको कहीं ये तो नहीं आ कि आपके Code of Ethics का पेज नंबर कुछ और है, मेरे पास Code of Ethics page number कुछ और हो, पता चले सारा लेक्चर हो गया, मेरे पास कोई और Code of Ethics, आपके पास कोई और। यही है, तीनों पेजेस पे लिस्ट है, 10 पे भी, 68 पे भी, 124 पे भी। 10 पे क्या लिस्ट है? Comply with code of ethics fundamental principles की बात कर रहा है। 68 पे क्या कह रहा है?
Conflict of interest.
Chartered accountants in practice, in practice कौन से होते हैं? हम लोग ऑडिटर। और इन बिजनेस कौन से होते हैं? वो क्लाइंट में जो चार्टर्ड अकाउंटेंट बैठे हैं। हमारा पेपर अकाउंटिंग का है कि ऑडिट का है? इन प्रैक्टिस की एप्लीकेशन होगी कि इन बिजनेस की? इन प्रैक्टिस की। फी, अच्छा इसमें क्या कह रहा है? कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। अच्छा सेक्शन, अच्छा कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में लिखा हुआ है, बहुत अहम है। कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की सिचुएशन याद है मेरे भाई? याद है सिचुएशन? कोई बताइए कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की क्या सिचुएशन थी?
सर जब अ, दो क्लाइंट के जो है वो।
सेम लिटिगेशन और हम लोग
दो क्लाइंट्स की आपस में लिटिगेशन और हम दोनों का ऑडिट कर रहे हो सर्विस प्रोवाइड क्लाइंट की ट्रांजैक्शन में हमारा इंटरेस्ट बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, तसल्ली हो गई मेरी।
क्लाइंट के ट्रांजैक्शन में हमारा इंटरेस्ट फाइनेंशियल
फिर इसमें फीस का भी कोई इशू आ रहा है?
Yes sir.
हाँ ठीक है, फीस का भी, गिफ्ट वगैरह का भी आ रहा है। चलें ठीक है, ये चीज़ें पढ़ी हुई है ना आपने, इनको पढ़ाने की ज़रूरत तो नहीं है ना, इस लेक्चर का मकसद भी नहीं है पढ़ाना, ठीक है।
यस
फिर इसके बाद 124, 124 क्या चीज़ है जी, इसमें क्या खास बात है? देखें देखें ज़रा एक दफ़ा देखें, इसमें भी लिस्ट है इसमें। अच्छा, चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस तो पढ़ चुके हैं हम। चार्टर्ड अकाउंटेंट इन प्रैक्टिस क्या सिर्फ ऑडिट और रिव्यू करते हैं?
अदर इंश्योरेंस भी
नहीं और भी
अदर इंश्योरेंस सर्विस भी और भी एंगेजमेंट। तो ये है independence for audit and review engagement, यानी ये वो सेक्शन है जो ऑडिट रिव्यू से रिलेट करता है। बाकी कोई और एंगेजमेंट से भी रिलेट करता होगा जिसको उसने कभी टेस्ट नहीं किया, आपने लेक्चर में सुना होगा, वो मैंने बताया था, वो टेस्ट नहीं करता उसको। ये इसमें भी लिस्ट है। और नीचे नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज की भी बात कर रहा है कि अगर आप अपने
ऑडिट क्लाइंट
ऑडिट क्लाइंट को नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो तो ये। अच्छा, इसमें फीस भी आ गई है, फीस पहले भी थी, फीस इधर भी आ गई है, ये क्या चक्कर है?
तो ये सिर्फ ऑडिट और रिव्यू एंगेजमेंट से रेलेवेंट इन केस अगर कोई फीस का इशू है तो।
नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा ना कोड ऑफ एथिक्स से, क्या पढ़ा मेरे भाई ने?
इंडिपेंडेंट
सर पढ़ा तो
आपने हेडिंग से अंदाज़ा लगाने की कोशिश की है, हालांकि हो सकता है उधर वाली फीस में कोई और चीज़, कोई और क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हो, इधर वाले फीस के सेक्शन में कोई और डिस्कस कर रहा हो।
सर इसमें रेफरल फी डिस्कस कर
शायद किसी में रेफरल फी कर रहा है तो किसी में कंटिंजेंट फी कर रहा हो, किसी में ओवरड्यू फीस कर रहा होगा।
ऐसे ही है।
नहीं, ये जहन में रखिएगा, ठीक है। हमें एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछेगा वो तो जाहिर ऑडिट या रिव्यू की पूछेगा, वो अगर इससे पहले वाला भी टेस्ट करेगा वो भी ऑडिट और रिव्यू वाली पूछेगा, ठीक है।
यस
चलिए, मैं अच्छा थोड़ी थोड़ी ट्यूनिंग करता जाऊंगा मैं, इससे ये ना समझेगा कि आपकी तैयारी नहीं है, यूँ समझ लीजिए कि मैं सिर्फ आपको अब, हाँ कि किस तरीके से सोचना है उस तरफ लेके जा रहा हूँ। अच्छा, इसमें गिफ्ट एंड हॉस्पिटैलिटी भी, पीछे भी गिफ्ट एंड हॉस्पिटैलिटी, चले हो सकता है कुछ थोड़ा बहुत फ़र्क हो। अच्छा, इस इससे ना ये सर मैं दो, दो एग्जाम्पल आपके सामने रखने का कि ये चीज़ इधर भी डिस्कस हो रही है, ये चीज़ इधर भी डिस्कस हो रही है, सिर्फ एक कंसेप्ट आपके जहन में बिल्ड करना है कि सम टाइम ऐसा होता है कि सिचुएशन मिलती जुलती होती है लेकिन वो डिफरेंट प्लेसेस पे डिस्कस हो रही होती है। सिचुएशन बाज़ औक़ात मिलती जुलती है, डिफरेंट प्लेसेस पे डिस्कस। जैसे आपको याद है कि अगर शेयर इमीडिएट फैमिली मेंबर के पास हो, financial interest immediate family member का भी हो सकता है, क्लोज फैमिली मेंबर का भी हो सकता है, क्लोज रिलेटिव का भी हो सकता है।
ठीक है? तो क्या ये सारी सिचुएशन Code of Ethics में आप जो बताइए, अभी पता चलता है तैयारी के। अलहदा अलहदा डिस्कस की गई है कि एक ही पैराग्राफ में सारी डिस्कशन अलहदा अलहदा डिस्कशन की गई है। हालांकि बज़ाहिर देखने में एक जैसी सिचुएशन लगती है, अलहदा अलहदा। तो इसमें पैराग्राफ अलहदा लेकिन सेक्शन एक ही है, एक ही सेक्शन। सम टाइम ऐसा भी हो सकता है कि सिचुएशन मिलती जुलती हो लेकिन किसी दूसरे सेक्शन में डिस्कस हुई हो, जैसे मैंने आपको फीस की एग्जांपल दी। चलिए अब मुझे ये बताइए, ये सब आ, आप इन तीन पेजेस के साथ कितने स्टूडेंट्स इन तीनों पेजेस को उन्होंने कई दफ़ा दस बारह पंद्रह बीस दफ़ा अपनी नज़रों उनकी नज़रों से गुजरा हुआ ये पेज, जो तीनों पेजेस मैंने आपसे किया, बताया, हाथ उठा के बताया मुझे, हाथ उठा, शाबाश। ये नहीं देखे हुए थे?
देखे हुए इतनी ज़्यादा दफ़ा नहीं।
अगर पाँच सात दफ़ा तो देखे हुए हैं ना, पाँच सात दफ़ा देखे, चलो पाँच सात दफ़ा भी चलेगा, कोई मसला नहीं। यानी आपको अच्छा इतना तो पता है ना कि एग्जाम में सर्चिंग के लिए सबसे अहम पेजेस ये होंगे, ये सबको पता, काम हो गया बस। तो बार बार पढ़ा होना ज़रूरी नहीं है, बस ये पता होना चाहिए कि एग्जाम में आपने यहाँ से ढूंढना है, और कम अज़ कम दो तीन दफ़ा आपने इस पूरी लिस्ट को पढ़ा हुआ है। यानी अगर मैं आपसे पूछूं कि लोन किस जगह पे डिस्कस हुआ है, तो आपको कितनी देर लगेगी मुझे ये बताने में कि किस सेक्शन में डिस्कस हुआ है,
ये सर सर ये पाँच सौ ग्यारह में
अगर Code of Ethics बंद जी
Five eleven five
पाँच सौ ग्यारह five eleven
five eleven में डिस्कस हुआ है लोन वाला, यानी पहुंच गया। मुझे इससे मैंने याद नहीं किया मैं किस किस सेक्शन में, मैं सिर्फ आपसे ये पूछना चाह रहा हूं कि अगर आपको कोई सिचुएशन दे दी जाए, आपको उस रेलिवेंट पैराग्राफ तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा? थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लें, चलें शाबाश। और ये जो ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स हैं ये भी अपने सामने Code of Ethics रखें, Code of Ethics रखें, और जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ ना उसका जवाब देते जाएं। पेज थे हमारे टेन, उसके बाद सिक्सटी एट और फिर इसके बाद था वन ट्वेंटी फोर। जी तैयार हैं? बिजनेस रिलेशनशिप
पाँच सौ बीस। एक सौ पचपन पेज।
नहीं, बोलना नहीं, बोलना नहीं, बस जो पहुंच जाए वहां पे हाथ उठा ले, मुझे पता चल जाए ये स्टूडेंट पहुंच गया। शाबाश। यानी तकरीबन दस सेकंड से भी कम टाइम में तकरीबन सारे स्टूडेंट, शाबाश। अच्छा ठहर जाए। क्लोज फैमिली मेंबर के पास शेयर्स हैं, क्लोज फैमिली मेंबर के पास शेयर, सेक्शन बता दे, सेक्शन बता दे, पैराग्राफ ना बताएं अभी।
Five ten five ten five
जी जी कौन सा?
Five twenty one.
521। अच्छा ये देखते हैं 521, family and personal relationship 9, 510, ये फाइनेंशियल इंटरेस्ट वाला है, ठीक है, 510 है।
sir five ten five ten
कितने स्टूडेंट 510 पे पहुंच गए थे? अच्छा चले आगे चलते हैं। अब इसके अंदर एलिमेंट पैरा बताइए कौन सा है?
close family
नहीं, ये क्लोज फैमिली मेंबर के पास शेयर्स हैं, रेलिवेंट पैराग्राफ बताइए।
five ten point ten
510 पे पहुंच गए। जब हम सेक्शन पे पहुंच गए ना, उसके बाद हमने फौरन आगे चलना है, अब लिस्ट से आगे चलना है हमने 510 में, और अब ये देखना है कि इसमें कौन सा पैराग्राफ, बहुत से पैराग्राफ है ना, हर पैराग्राफ एक डिफरेंट सिचुएशन को प्रोबेबली डील कर रहा होगा, ठीक है। यहाँ हो सकता है दो तीन पैराग्राफ मिलकर एक डिफरेंट सिचुएशन। अब उसके अंदर आपने ढूंढना है, मैंने आपसे कौन सी सिचुएशन पूछी?
family member के पास शेयर
फैमिली मेंबर के पास, क्लोज फैमिली मेंबर के पास शेयर्स हैं, तो ये कौन सा पैराग्राफ है?
Five ten
510, नहीं नहीं नहीं, 510 क्या काफी नहीं है, पॉइंट टेन, शाबाश, 510.10 ए फाइव, ए फाइव, देखिए उसने हेडिंग भी दी हुई है, ठीक है।
ten point ten A one से शुरू
इसका मतलब है आपने इस तरीके से तो पहुंच सकते हैं इस तरीके से।
Yes sir.
अच्छा चलें, बाकी प्रैक्टिस के दौरान इतना काफी है, सिर्फ आपको यह बताना था कि आपने ढूंढना किस तरीके से है, ठीक है। ये तीन सफ़ों के ऊपर पहले जाना है, करेक्ट जगह पे पहुंच गए, उसके बाद फिर आपने उससे अगले पेजेस पे जाना है और देखना है रेलिवेंट, पहले देखना है सेक्शन कौन सा है रेलिवेंट, फिर पैराग्राफ कौन सा। क्या कहता है जी ये? ये तो हो गया क्लियर, ओके। प्री रिक्विजिट्स हैं, ठीक है, मेरी तसल्ली हो गई कि आपने ये दोनों स्टेप्स किए हुए हैं। कुछ दो चीज, दो तीन चीजें मैं आपको कह ध्यान में रखिएगा। पहली चीज, independence applies to network firm and related entities. कोई स्टूडेंट क्लास में बता सकता है नेटवर्क फर्म किसे कहते हैं? कितने स्टूडेंट्स को पता है नेटवर्क फर्म किसे कहते हैं? किसे कहते हैं?
Sir जी जो हमारे साथ अ, मतलब एक एक ही फर्म की
Same policies and procedure जहाँ पे
जो same policy and procedure share कर रही हो।
जी सर।
जैसे कोई इंटरनेशनल फर्म है, उसके साथ दोनों की एफिलिएशन हो, किसी इंटरनेशनल फर्म के साथ दोनों, ये नेटवर्क फर्म। इसका मतलब है इंडिपेंडेंस से रिक्वायरमेंट्स हमने भी पूरी करनी है, हमारी नेटवर्क फर्म ने भी पूरी करनी है। और इसका दूसरा मतलब क्या है? इंडिपेंडेंस, हमारी नेटवर्क फर्म के जितने क्लाइंट्स हैं ना, उससे नेटवर्क फर्म ने तो इंडिपेंडेंट होना ही है, हमने भी इंडिपेंडेंट होना है। कोई ऐसा मैं कहेगा आपका क्लाइंट है ही नहीं, किसी दूसरी फर्म का क्लाइंट है और आपका उसके साथ कोई इंटर, हम कहेंगे ठीक है हमारा ऑडिट क्लाइंट ही नहीं है, लेकिन फिर एंड में क्या कहेगा, फर्म दोनों नेटवर्क फर्म है। हमने कहा नेटवर्क फर्म है तो ऐसा ही हो गया जैसे हमारा क्लाइंट है।
नेटवर्क फर्म, ये है ऑडिट फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। रिलेटेड एंटिटीज है क्लाइंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। ये क्या है?
सर क्लाइंट की जो
क्लाइंट की एसोसिएटेड कंपनीज, होल्डिंग सब्सिडरीज वगैरह, ठीक है। और पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी क्या होता है?
कंपनी।
लिस्टेड, शाबाश। Code of Ethics आपको पता है रिसेंटली चेंज हुआ है, पहले 2015 था, 2019 है। कुछ सोल्यूशन में, ज़्यादा नहीं, कुछ सोल्यूशन में कुछ जगहों पे स्टेप्स में कुछ चेंज, प्रोसीजर में कुछ चेंज हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं होगा, नहीं होगा। तो मे भी आप कुछ पास पेपर के सोल्यूशन देखें 2015 के मुताबिक होंगे, आप 19 के मुताबिक देख रहे होंगे। मेन मुद्दा दोनों जगह पे डिस्कस हुआ है, क्योंकि मसले जो आज से चार साल पहले होते थे एथिकल इशू, वही आज से आज है। कोई ये तो नहीं है कि Code of Ethics चेंज होने के बाद नए मसले आ गए हैं, पुराने मसले दुनिया से निकल ही गए हैं। नहीं, मसले वही हैं, सिर्फ उनको हैंडल करने का, डील करने का, वैल्यूएशन वगैरह के कुछ रूल चेंज हुए हैं। तो कुछ जगहों पे सोल्यूशन में आई कैप के सोल्यूशन अगर आप कंसल्ट कर रहे होंगे तो 2015 के मुताबिक सॉल्व किए गए होंगे, और लेटेस्ट जो है दो तीन ये 2019 वाले होंगे, तो थोड़ा फ़र्क हो सकता है। आगे चलते हैं, स्टेप्स क्या हैं। सबसे पहले तो आपने एग्जाम में बहुत से क्वेश्चन, सात आठ क्वेश्चन होंगे। सबसे पहले तो ये पहचानना है इनमें से Code of Ethics वाला क्वेश्चन कौन सा है। कैसे पहचानेंगे?
तो वो एथिकल रिक्वायरमेंट
एथिकल रिक्वायरमेंट्स का वर्ड यूज करेगा, Code of Ethics का वर्ड यूज करेगा, थ्रेट सेफगार्ड का वर्ड यूज करेगा, क्वालिटी कंट्रोल का वर्ड यूज करेगा। क्वालिटी कंट्रोल पार्टनर हैं आप, क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू चल रहा है, ये मसले मसाइल निकले हैं, ठीक है। नॉर्मली Code of Ethics के क्वेश्चन में Code of Ethics टेस्ट करता है। कभी कभार आपको पता है जैसे कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कुछ एक चीज़ें चेक कर लेता है, इक्का दुक्का, और इसी तरह I S A two twenty quality control का स्टैंडर्ड है, उसके भी कंसेप्ट को साथ में ला लेता है। फॉर एग्जाम्पल हो सकता है हमें कह दे कि जी एम्प्लॉय वो आपके टीम मेंबर्स की ट्रेनिंग नहीं हो रही, ठीक है, तो हमें पता है कि ये एक क्वालिटी कंट्रोल का इशू है। आप क्या इस तरह का इशू आइडेंटिफाई कर लेंगे? अच्छा ठीक, जजमेंट वाली बात किधर है? हाँ ठीक है। तो सबसे पहले आपने टॉपिक आइडेंटिफाई करना है कि कौन से वाला, ये आपको पता है हमारा हर क्वेश्चन में असूल है कि क्वेश्चन को पढ़ के डिसाइड करते हैं किस टॉपिक का। Code of Ethics का क्वेश्चन जब आप डिसाइड कर लेंगे उसके बाद अगली कहानी चलेगी ना। पहला तो यह है कि जी क्वेश्चन किस चीज़ का है, आइडेंटिफाई कर लेंगे क्वेश्चन। दूसरे नंबर पे सेक्शन आइडेंटिफाई करना है Code of Ethics का।
ठीक है? कि ये Code of Ethics का क्वेश्चन है ना, तो हमारे सामने जो इतने बहुत से सेक्शन बिखरे हुए हैं, कहाँ? ये, ये तीन पेजेस पे, इनमें से किस, इनमें से किस सेक्शन से रिलेट कर रहा है? हमारी जो केस स्टडी उसने दी है वो इस सफ़े की लिस्ट में मौजूद है, इस सफ़े की लिस्ट में मौजूद है, इस सफ़े की लिस्ट में मौजूद है। और जब कभी आपके क्वेश्चन में 50% से ज़्यादा का फ़र्क हो ना, एक रफ आइडिया बता रहा हूँ, समझ ले आप गलत साइड पे गए हैं, आपका सोल्यूशन असल में किसी और जगह मौजूद है, आप किसी और जगह पहुंचे हुए हैं, या आधा सोल्यूशन आपको इधर मिल रहा है लेकिन कंप्लीट पिक्चर नहीं, सोल्यूशन कुछ और डिस्कस हो गया है। हम ऑडिट कर रहे हैं ड्यूरिंग the year, कोई ऐसी हमने नॉन इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड की जो कि Code of Ethics ने कहा मना है, कहाँ डिस्कस हुई है, कहाँ डिस्कस हुई है, बताएं बताएं बताएं, शाबाश।
During the year non insurance sir ये सिक्स हंड्रेड सेक्शन
हाँ, नॉन 600 सेक्शन में, ये कहाँ पे 124 पेज पे, हाँ, ये तकरीबन हर स्टूडेंट पहचान लेगा, लेकिन शायद ही आप में से कोई स्टूडेंट हो जो ये बता सके कि अगर नॉन इंश्योरेंस सर्विस पहले परफॉर्म की है और ऑडिट क्लाइंट बाद में बने हैं हम, at time of acceptance ethical issue है, ये सिचुएशन का सर्विस वही है, सर्विस वही इंटरनल ऑडिट वाली, लेकिन पहले इंटरनल ऑडिट वाला है।
उसकी जो सीरीज है। यस
अब अगर फॉर एग्जांपल यहां पहले हमने उसे कोई बुक कीपिंग सर्विस प्रोवाइड कर दिया, उसके बाद हम ऑडिटर अपॉइंट हुए हैं, यानी एट टाइम ऑफ एक्सेप्टेंस, ये जो जितने भी है ना आपने लिस्ट बताई है नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज की, ये है ऑडिटर अपॉइंट होने के बाद अगर ये हमसे क्लाइंट के नॉन इंश्योरेंस सर्विस चाहिए मुझे तो हमने क्या करना है। अगर नॉन इंश्योरेंस सर्विस पहले परफॉर्म कर रहे हैं और अब उसने कहा
सर कर सकते हैं लेकिन सेफगार्ड हटाएगा।
हाँ, कर सकते हैं सेफगार्ड से जनरल आंसर, ये सिचुएशन डिस्कस कहाँ हुई है
Sir five twenty two five twenty two
बता सकते हैं। एक कंसेप्ट है हमारा,
जी सर सर्विस
एक कंसेप्ट है हमारा, पांच रुपए क्वेश्चन भी था, खैर वो मैं अभी नहीं बताऊंगा, वो जब आएगा तो फिर, लेकिन बताना ये चाह रहा हूँ समटाइम ऐसा होता है सिमिलर सिचुएशन होती है, सिमिलर सिचुएशन होती है लेकिन मिलती जुलती वो किसी और सेक्शन में पहुंच जाती है। आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना। एक और एग्जाम्पल मेरे जहन में आ रही है, क्या हम अपने क्लाइंट को book keeping accounting services provide कर सकते हैं?
कर सकते हैं।
कर सक, वो डिपेंड करता है लिस्टेड है कि अनलिस्टेड है। अच्छा अगर लिस्टेड है तो
मैनेजरियल डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व
नहीं कर, मैकेनिकल नेचर की कर सकते, छोटे, वरना नहीं कर सकते।
ऐसा मेकिंग वाली नहीं है।
लिस्टेड कंपनी में तो वैसे वो मना करता है बिल्कुल। हमने एक क्लाइंट को accounting and book keeping services provide करें, ठीक ठाक सारी, मैकेनिकल नेचर की नहीं, उसमें जजमेंट्स वगैरह भी इन्वॉल्व है, लेकिन चूंकि वो हमारा ऑडिट क्लाइंट नहीं है तो प्रोवाइड कर सकते हैं, एग्री करते हैं। इसको हम बुक कीपिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, दूसरा क्लाइंट है इसको ऑडिट सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। जिसको बुक कीपिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उसी का ऑडिट करना है, या जिसको ऑडिट कर रहे हैं उसी को बुक कीपिंग सर्विसेज प्रोवाइड करनी है। ये उसने डिस्कस किया हुआ है उसी पैराग्राफ लिस्ट में, थर्ड वाली 124 में। लेकिन बुक कीपिंग सर्विसेज इस क्लाइंट को ऑडिट करें इस क्लाइंट का, और ड्यूरिंग ऑडिट इस क्लाइंट ने इसको एक्वायर कर लिया। ये कहां डिस्कस हुआ है? है अकाउंटिंग सर्विसेज। क्वेश्चन में फौरन हम कहते हैं अकाउंटिंग सर्विसेज है, इधर जाना है, हालांकि ये इशू इधर डिस्कस हुआ ही नहीं है। फिर जब हम सोल्यूशन देखेंगे तो फिर हम कहेंगे ये तो कोई और चीज़ बता रहा है,
बिजनेस रिलेशनशिप में
बिजनेस रिलेशनशिप भी नहीं। देखा
तो ये सिक्स हंड्रेड में हुआ।
किस सेक्शन में, सेक्शन बता दीजिए मुझे मैम, आप ये डिस्कस हुआ है बता दूं?
सिक्स हंड्रेड।
हाँ बेफिक्र। चलिए ऐसा करता हूँ, आपको तीन मिनट दे देता हूँ ढूंढ लें, अब पास कर ऑनलाइन स्टूडेंट्स भी मीन वाइल ढूंढने की कोशिश करें इसको। जी बताइए।
Four hundred point seventy
four hundred point Seven zero, हाँ जी, ये है मर्जर एंड एक्विजिशन वाला।
seven zero.
ये हालांकि ये इशू रिलेट कर रहा है नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज से, लेकिन वहां पे ये बात कर रहा है कि अगर थ्रेट क्रिएट हो रहा है मर्जर एंड एक्विजिशन की वजह से, तो फिर आपने नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज के सेक्शन की तरफ नहीं जाना, आप फिर उधर जाके ढूंढ रहे होंगे अच्छा accounting and book keeping services उधर डिस्कस हुआ है, हालांकि मर्जर एंड एक्विजिशन से रिलेटेड जो थ्रेट्स हैं वो किसी और जगह यहाँ पे डिस्कस हुए हैं, वो यहां से आपने उठाने हैं, यहां से डील करना है आपने, ठीक है। तो सम टाइम ऐसा होगा और एग्जामिनर को भी ये पता है, वो जानबूझ के मे भी इस तरह की सिचुएशंस को टेस्ट करे कि जिसमें वो मिक्स करे, ठीक है, मिलती जुलती सिचुएशंस को। तो आपने अलर्ट रहना, इसीलिए मैंने आपको ख़ास तौर पे कहा कि 310 और 400 इसके ऊपर अगर आपकी ग्रिप है ना, और आपने इनकी, आपको पता है कि इस लिस्ट में कौन-कौन सी सिचुएशन डिस्कस हुई है, और आपने रीडिंग की है, हाईलाइट किया है, कोड ऑफ एथिक्स का क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं।
आगे चलते हैं। पहले मैंने आपको बताया एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, आपने सबसे पहले आइडेंटिफाई करना है Code of Ethics का क्वेश्चन है कि नहीं। दूसरे नंबर पे आपने सेक्शन आइडेंटिफाई करना है, सेक्शन कौन सा है। क्या ये फॉर एग्जांपल फाइनेंशियल इंटरेस्ट का सेक्शन है? अब जल्दी से बताते जाएं, अब आप एक्सपर्ट है। फाइनेंशियल इंटरेस्ट का सेक्शन कौन सा है?
Five ten. Five
Code of Ethics बताइए, फाइनेंशियल इंटरेस्ट किस सेक्शन में डिस्कस हुआ है?
Five ten.
510 का है या फैमिली एंड पर्सनल रिलेशनशिप का? ये कौन सा है?
Five twenty one.
521, शाबाश। या कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का है?
Three ten.
जल्दी बताइए, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का कौन सा है? 310, शाबाश। या ये मर्जर एंड एक्विजिशन का है?
Four hundred.
400। या ये provision of non insurance services का है?
Six hundred.
और अगर provision of non insurance services है किसी और क्लाइंट को और ऑडिट करे किसी और, और एक्विजिशन की वजह से थ्रेट, क्योंकि एक्विजिशन की वजह से होता क्या है, वो, वो बेसिकली दूसरी कंपनी जो होती है ना जिसपे पहले थ्रेट नहीं था, वो रिलेटेड एंटिटी बन जाती है। और Code of Ethics आपको पता है रिलेटेड एंटिटी पे भी अप्लाई होता है, तो फिर हमें उससे भी उसको भी उससे भी थ्रेट अराइज होता है, बिल्कुल इंडिपेंडेंस रिपेयर होती है उससे। क्लियर? दो काम कर लिए, पहला क्वेश्चन पहचाना पेपर में Code of Ethics का कौन सा है, दूसरा वो क्वेश्चन किस सेक्शन से रिलेट करता है ये पहचान लिया। अच्छा, अब आपको पता है हर सेक्शन के अंदर ना सब पैराग्राफ्स हैं या सब सेक्शन कह लें। जैसे फाइनेंशियल इंटरेस्ट है, अब बताइए आपने Code of Ethics पढ़ा हुआ है, किसका सबसे फारग है Code of Ethics? जो कहता है मुझे कुछ भी नहीं आता है, अच्छा, अच्छा सब करना ऐसे ना करें। आप मुझे बताइए फाइनेंशियल इंटरेस्ट वाले सेक्शन में वो कौन-कौन से मजीद सिचुएशन डिस्कस करता है? जबानी बताइए अपनी कॉमन सेंस के बेस पे। देखिए ना अभी कौन कौन सी सिचुएशन मजीद, यानी फाइनेंशियल इंटरेस्ट का मतलब है शेयर्स वगैरह क्लाइंट के होना, ठीक है। इसमें कौन कौन सी सिचुएशन डिस्कस करता है?
सर अगर हमारा अ, हमारे क्लाइंट ने कोई फीस वगैरह इशू है, हमारी इंगेजमेंट टीम है, उसमें कोई ऐसा बंदा है कि जिसका कोई इधर फाइनेंशियल इंटरेस्ट है, जैसे
हाँ हाँ बिल्कुल, हमारी टीम मेंबर में से किसी का भी अगर इंटरेस्ट है, जैसे उसने शेयर्स खरीदा, फाइनेंशियल इंटरेस्ट है, लेकिन वो सब क्लासिफिकेशन करता है कि किस किस का इंटरेस्ट होगा।
Immediate family
एक पैराग्राफ में किसी और का इंटरेस्ट बता रहा है डिस्कस, दूसरे पैराग्राफ में किसी और का, तीसरे में किसी और का, वो क्या है?
immediate
एक immediate family member, team member का इमीडिएट फैमिली मेंबर हो, वो एक लहदा पैराग्राफ में डिस्कस किया है, क्लोज फैमिली मेंबर लहदा, क्लोज रिलेटिव अलहदा। क्या आपको ये पता है कि फाइनेंशियल इंटरेस्ट के सेक्शन में उसने मजीद क्लासिफिकेशन की है? एग्जाम में वो आपको सिंपल फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं बल्कि वो रिलेशनशिप भी बताएगा, और आपने एग्जैक्ट उस पैराग्राफ के ऊपर जाना है जो उस रिलेशनशिप को डील कर रहा होगा। नहीं नहीं अभी नहीं समझ आई। फैमिली रिलेशनशिप बताइए, कौन सा पैराग्राफ बताया आपने जी?
Five twenty one.
अच्छा, फैमिली रिलेशनशिप में उसने इसको फर्दर पैराग्राफ में डिवाइड किया। फैमिली रिलेशनशिप में फर्दर उसने क्या क्लासिफिकेशन की है?
Immediate family member and other
इस अच्छा इसमें भी मेजर फैमिली मेंबर की बात कर,
Close family
close other close
close family member की बात कर।
other.
अच्छा, अब आपने Code of Ethics नहीं देखना, मेरे एक सादा छोटे से सवाल का जवाब, और जिसने इसका जवाब दे दिया वो अभी तक Code of Ethics हमारी क्लास का चैंपियन है, अभी तक ही हमारी क्लास का। Code of Ethics कहता है ऑडिटर को इंडिपेंडेंट होना चाहिए क्लाइंट से। अगर इंगेजमेंट पार्टनर का कोई इंटरेस्ट होगा क्लाइंट के किसी डायरेक्टर ऑफिसर एम्प्लॉय से, थ्रेट राइज होगा। फॉर एग्जांपल इंगेजमेंट पार्टनर का अगर कोई रिलेटिव क्लाइंट पे है, थ्रेट राइज होगा। टीम मेंबर का, जैसे मैनेजर या ट्रेनिंग स्टूडेंट्स का कोई फैमिली मेंबर होगा, थ्रेट राइज होगा। इंगेजमेंट टीम का नहीं, इंगेजमेंट टीम के अलावा फर्म के किसी और एम्प्लॉय का अगर रिलेटिव क्लाइंट पे काम करता है, इंगेजमेंट टीम का नहीं, other than engagement team firm का कोई एम्प्लॉय, उसका रिलेटिव क्लाइंट पे काम करता है, डायरेक्टर ऑफिसर या एम्प्लॉय है, क्या इस सिचुएशन को Code of Ethics discuss करता है या नहीं करता? करता है, शाबाश। पैराग्राफ बताइए, जिसने सबसे पहले पैराग्राफ बताया वो चैंपियन, जिसने सबसे पहले पैराग्राफ बताया। मैं भी ढूंढूं। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मैं सबसे पहले 124 पे जाऊंगा। 124 पे जाके मैंने foreign family and personal relationship पहुंचा 157। 157 में मैंने हेडिंग पढ़ना शुरू कर दी। 157 पे immediate family of team member है, close family of audit team member है, नहीं नहीं, other close relationship of an audit team member है, नहीं नहीं, फिर 521 पर relationship of partners and employees of the firm, ये है वो पैराग्राफ जहां पे मैंने आना था।
Five twenty one
समझ गए कैसे आपने पहुंचना है? मैंने केस के साथ इस पैराग्राफ लिंक कर दिया ना, अब केस खत्म है, अब मैंने छापा ही लगाना है, लेकिन वो भी तरीके से लिखे से, वो अभी आपको बताऊंगा। पहले बताए ये लोकेशन आ गई आपको। अच्छा, इसमें मुझे बताया क्या रहा है रिलेशनशिप ऑफ पार्टनर्स, क्या इससे मुराद इंगेजमेंट पार्टनर नहीं है? नहीं नहीं, वो तो पीछे कवर कर लिया उसने, वो तो टीम का हिस्सा होता है, वो तो उसने ऑडिट टीम के साथ मिला लिया। उसमें एम्प्लॉय से भी मुराद अदर एम्प्लॉयज है, क्योंकि अगर टीम वाले एम्प्लॉयज होते हैं ना तो वो ऊपर कवर हो जाते हैं ऑडिट टीम मेंबर में। क्लियर होगी ये बात? चलिए आगे चलते हैं।
हमने अभी तक क्वेश्चन उठा लिया पेपर से, पता चल गया Code of Ethics का है। सेक्शन आइडेंटिफाई कर, सेक्शन नॉर्मली आसानी से आइडेंटिफाई हो जाता है, लेकिन अगर क्वेश्चन आ जाए ना कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का, मर्जर एंड एक्विजिशन का, तो फिर स्टूडेंट्स को थोड़ी सी ट्रबल होती है, क्योंकि स्टूडेंट्स बाय डिफॉल्ट उस लिस्ट में से डायरेक्ट सिचुएशन को उठा रहे होते हैं। लेकिन अगर आप देखें ना मर्जर एंड एक्विजिशन वाली सिचुएशन जो है ये उस लिस्ट में नहीं है, आपको अंदर जाके मर्जर एक्विजिशन वाला पॉइंट मिलता है, तो स्टूडेंट फिर उसको स्किप कर जाते हैं। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कुछ पैराग्राफ ऐसे हैं जो शायद लिस्ट में नहीं, उसके अंदर डिटेल हो। रेलिवेंट सेक्शन में आपको पता कर लिया, फिर उसके बाद क्या देखना है, सब सेक्शन या पैराग्राफ, क्योंकि एक सेक्शन के अंदर भी डिफरेंट सिचुएशंस होती हैं। फॉलो कर रहे हैं? चले, जैसे हमने अभी छोटी सी प्रैक्टिस की, हम पहुंचे फैमिली रिलेशनशिप पे, और फैमिली रिलेशनशिप के आगे सब सेक्शन में हम पहुंचे कि जब टीम के अलावा कोई और लोगों के इन्वॉल्वमेंट है। स्टेप समझ आ रहे हैं तरतीब से कैसे? इसके बाद क्या करना है? अब पहुंच, अब मैं पहुंच गया, क्या पैरा था?
Five twenty one point eight
521.8 Page 1, ठीक है।
page one fifty.
अब फर्ज कीजिए ये मेरे सामने पैराग्राफ है, अब क्या करना है, मैंने इसको छापना है। अब मेरा क्या काम इसको, लेकिन एज it is नहीं छापना, छापना है एज it is नहीं छाप। ये वो पॉइंट है जिसके लिए हमने Code of Ethics को हाईलाइट किया हुआ है। Code of Ethics सारे सेशन में हमने हाईलाइट किया किस लिए? ताकि एग्जाम में इस पॉइंट पे आके हम डिसाइड कर सकें हमने क्या लिखना है। अगर आप नोट करेंगे ना तो जब वो थ्रेट्स को आइडेंटिफाई करता है ना तो कहानी लिंक करता है। अगर पार्टनर है, उसका कोई रिलेशनशिप है और ये कहानी है, तो इस सिचुएशन में सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट राइज होगा। आपने सारी की सारी कहानी सोल्यूशन में छापनी नहीं होती, सिर्फ इतना भी लिख देना आप सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट, आपको नंबर मिल जाएगा। क्योंकि वो जो उसने स्टार्टअप बनाया हो ना सेंटेंस का, वो सिचुएशन का एनालिसिस नहीं है, वो तो ऊपर मौजूद है, उसको लिखने की जरूरत नहीं है। ब्रीफ करके लिखना चाहें लिख भी सकते हैं, लेकिन असल चीज क्या है, आपने थ्रेट आइडेंटिफाई करना। तो जहन में रखिएगा जो आपके थ्रेट्स और इवैल्यूएशन है ना, ये आप कीवर्ड्स में लिखेंगे, ये पूरी पूरी कहानी नहीं लिखेंगे, पूरी पूरी कहानी नहीं लिखेंगे। जैसे इसमें 521.4A1 मैं जब पहुंच गया 521.4A1 के ऊपर, पता चल गया मेरा कि क्वेश्चन में उसने टीम मेंबर का इमीडिएट फैमिली जो है ना उसे क्लाइंट में किसी पोजीशन पे बिठाया है। मैं ये पूरा पैराग्राफ छाप दूं, जहन में यही आएगा ना एग्जाम में, रेलिवेंट ये है, पूरा पैराग्राफ छाप दो, पूरा पैराग्राफ नहीं छापना। इस पैराग्राफ में सबसे अहम चीज़ क्या है? थ्रेट। हमने हाईलाइट किया होगा पहले से। अच्छा, एग्जाम में बैठ के आप ये डिसीजन नहीं कर सकेंगे मैंने इस पैराग्राफ को शॉर्ट करके लिखना है तो क्या चीज़ शॉर्ट करूं। एग्जाम में बैठ के ये डिसीजन नामुमकिन आप करें, हो नहीं सकता। आपने ये पहले से पढ़ के सिर्फ थ्रेट को हाईलाइट किया होगा जो मैंने आपको करवाया है। देखिए किया हुआ आपने, आपने नहीं, ये मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये कटवाया हुआ है बिल्कुल, मेरे पास भी एग्जाम्पल दे रहा हूँ भाई, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्योंकि वो मैं फिर और ढूंढता ना तो टाइम लग जाता, मैंने जल्दी जल्दी में करवा दी।
ये तो कटवाया नहीं हुआ आपने?
एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि यहाँ पे आपने इसको देखिए, सेल्फ इंटरेस्ट है, फैमिलियरिटी, इंटिमिडेशन थ्रेट आ गया, काम की यही चीज़ है। क्या हमें एग्जाम में थ्रेट्स जब बता रहे हो उसको ये लिखते हैं या बाकी की चीज़ें जो तीन चार लाइनें हैं वो लिखना भी ज़रूरी है?
थ्रेट
तो आपने जब क्वेश्चन में थ्रेट्स और उनकी वैल्यूएशन लिखने हैं, वैल्यूएशन उसने ऑटोमेटिकली बुलेट्स में बनाया होता है, वैल्यूएशन में हमें टेंशन नहीं होती, लेकिन सम टाइम कुछ थ्रेट्स को उसने एक्सप्लेन किया हुआ है कोड ऑफ एथिक्स में, जो एग्जाम में कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में लिखना ज़रूरी नहीं है। आपने थ्रेट्स को और इवैल्यूएशन को के सिर्फ कीवर्ड्स लिखने हैं। हाँ, जो सेफ गार्ड्स होंगे ना, सेफ गार्ड्स, इनको आपने कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में लिखना है। भाई बात समझ आ रही कि नहीं आ रही? मैं क्या समझा रहा हूँ, सिर्फ मैं सिर्फ आपको ये समझा रहा हूँ, जब आप एग्जाम में जो उसने क्वेश्चन में सेशन पूछी है उससे सेक्शन पे, उससे सब सेक्शन पे पहुंच जाए तो आपने उसके पैराग्राफ को अन्य बार रिप्रोड्यूस नहीं करना, उसमें से काम की इंफॉर्मेशन उठा के सिर्फ लिखनी है। और काम की इंफॉर्मेशन क्या है? थ्रेट्स, उसके नाम लिख दें काफ़ी है। वैल्यूएशन किन फैक्टर्स पे डिपेंड कर रही है, सिर्फ रेलिवेंट फैक्टर्स लिख दे काफ़ी है बुलेट्स बना के। कंप्लीट पैरा लिखने बैठेंगे तो आप ऐसे सेंटेंस भी लिख रहे होंगे जिनके मार्क्स नहीं हैं,
सिचुएशन के हिसाब से।
वो सिचुएशन के लिहाज से ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाते हैं। हाँ, जो सेफ गार्ड्स है ना वो कंप्लीट सेंटेंस फॉर्म में लिखें, सेफ गार्ड्स कंप्लीट सेंटेंस। इस स्टेप से फायदा क्या होगा, आपका टाइम बचेगा, आप सिर्फ रेलिवेंट इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस कर रहे होंगे। और रेलिवेंट इंफॉर्मेशन कौन सी है, जो आपने पहले से घर बैठ के हाईलाइट की हुई है। आपको सारे सेशन में कोड ऑफ एथिक्स हाईलाइट करने का मकसद ही ये था कि जब एग्जाम में ये स्टेप कर रहे हो ना, उस वक्त आपको ये ना सोचना पड़े कि इस पूरे पैराग्राफ में मैंने कौन सी दो लाइनें लिखनी है या कौन से अल्फाज लिखने हैं। पहले हाईलाइट किए हुए आपको पता यही छापने हैं।
ओके, ठीक है। हाँ, एंड पे कुछ सिचुएशन में भी, में भी लेस देन 10% चांस है, मे बी कोई सिचुएशन ऐसी आ जाए जो Code of Ethics में डिस्कस नहीं हुई। याद रखिए, अगर आपको लगे ना कोई सिचुएशन Code of Ethics में डिस्कस, आपने डबल चेक कर लेना, क्योंकि मे बी वो किसी जगह डिस्कस हुई हो और आप उसको ढूंढ ना पा रहे हो। लेकिन कभी कभार ऐसे हो जाता है, कोई सिचुएशन ऐसी, एक क्वेश्चन के अंदर उसने 2-3 सिचुएशन पूछ ली जिनमें से एक डायरेक्टली Code of Ethics में डिस्कस नहीं हुई, तो वहां पे आपने अपनी जजमेंट अप्लाई करनी है कि यहाँ पे थ्रेट अराइज हो रहा है तो क्या सेफगार्ड हो सकते हैं। लेकिन इसमें रिस्क है, इसीलिए क्योंकि हो सकता है वो किसी जगह पे लिखी हो और आपने उस जहन में ना आ सके और आप समझे ये तो मैंने अपनी जजमेंट की बेस पे सॉल्व करना है, ठीक है। तो डबल चेक कर लें कि वाकई ही ये किसी और जगह पे लिखी है कि नहीं, नहीं तो फिर आप अपनी जजमेंट अप्लाई करके उसको अटेम्प्ट करेंगे, उसको छोड़ेंगे नहीं। क्लियर हुई ये बात? जैसे एक क्वेश्चन में उसने कहा क्लाइंट का एम्प्लॉय जब क्लाइंट को छोड़ के फर्म का हिस्सा बनता है, एथिकल इशू राइज होता है। हमारे ऑडिट क्लाइंट का एम्प्लॉय क्लाइंट कंपनी को छोड़ के फर्म,
यस।
उसने क्या लिखा था? उसने लिखा था कि एक बंदा क्लाइंट का एम्प्लॉय नहीं है, क्लाइंट का कंसल्टेंट है कई सालों से, और अब वो कंसल्टेंसी छोड़ के हमारी फर्म का हिस्सा बन गया। अब ये डायरेक्ट, वो तो एम्प्लॉय की डिस्कशन कर रहा था, कंसल्टेंट का तो उसने जिक्र नहीं किया। आप बताइए आपकी जजमेंट क्या कहती है, इस जगह पे थ्रेट राइज होता है?
रेलेवेंट एरिया पे वो काम कर रहा है, दोबारा उसी पे रिव्यू कर
एग्जैक्टली, ये तकरीबन वही, उसने सिर्फ अपना थोड़ा तो वेरिएशन डाली अपनी तरफ से, वरना इस सिचुएशन में थ्रेट, फैमिलियरिटी थ्रेट भी हो सकता है, सेल्फ रिव्यू थ्रेट भी हो सकता है अगर वो अकाउंटिंग नेचर का काम कर रहा था वो उसका।
उसी का एरिया
उसमें तकरीबन हम वही सेफ गार्ड अप्लाई करेंगे जो उस सूरत में करते हैं अगर क्लाइंट का एम्प्लॉय हमारे पास आता। तो सम टाइम कभी कभार, लेकिन मैं फिर बता रहा हूँ लेस देन 10% चांस है, लेकिन अगर कभी ऐसा किसी क्वेश्चन में ऐसी सिचुएशन ले आता है जो Code of Ethics में आपको नहीं मिलती, तो आपने क्या करना है, अपनी जजमेंट अप्लाई करनी है। क्लियर हो गया ये स्टेप्स? तो ज़रा ज़बानी कलामी बताइए, क्योंकि अब मैं इस सिचुएशन को सारी रेज करने लगा हूँ। आपने Code of Ethics का क्वेश्चन के एग्जाम में बैठ के कैसे सॉल्व करना है? सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ा, क्या देखना है, रिक्वायरमेंट से देखना है Code of Ethics का क्वेश्चन है कि नहीं। एक क्वेश्चन Code of Ethics का होगा। फिर आपने क्या करना है, उसमें सिचुएशन एक है या दो है, एक है तो उस सिचुएशन को दो है तो एक एक करके देखना है कि ये किस सेक्शन से रिलेट कर रहा है। उसमें ख़ास तौर पे इन दो सेक्शंस का ध्यान रखना है, 310 और 400 का, ठीक है। कुछ सिचुएशन इनमें डिस्कस हुई हैं, वो मे भी आपको सीधी सीधी लिस्ट में ना मिले। सेक्शन पे पहुंच गए, सेक्शन के बाद क्या करना है, उस पैराग्राफ पे पहुंचना, रेलिवेंट सब पैराग्राफ कहाँ पे डीलिंग हुई है, और फिर उसके बाद उसको छाप देना है। लेकिन छापना कैसे है? हाईलाइटेड टेक्स्ट, पूरे का पूरा नहीं, हाईलाइटेड टेक्स्ट। क्लियर? ये था हमारा लेक्चर का पहला हिस्सा जिसमें थ्योरेटिकल आपको गाइडेंस प्रोवाइड करनी थी। अब अगर आप तैयार हैं तो प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन की तरफ चलें। चले, मैं आपको दे रहा हूँ पाँच मिनट। पाँच मिनट में आप एक दफ़ा इसको गो थ्रू कर लें। ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स भी एक दफ़ा लेक्चर पॉज करके जहन में रिवाइज कर लें क्या क्या स्टेप्स हैं। फिर उसके बाद हम इसकी एप्लीकेशन साइड की तरफ जाते हैं। जी तैयार है? Code of Ethics अपने सामने रखिए और साथ साथ पार्टिसिपेट करते रहना है, सिर्फ देखना सुनना नहीं है, ढूंढना भी है। क्वेश्चन सबसे पहले रिक्वायरमेंट, रिक्वायरमेंट पढ़ के बताइए, पता चल रहा है Code of Ethics का क्वेश्चन है। Evaluate threats involved in the above situation and suggest related safeguards if any. Threat से भी पता चल गया, सेफगार्ड से भी पता, ये आपको पता है किसी स्टैंडर्ड में डिस्कस नहीं होते सिवाय Code of Ethics के। You are the partner in the firm of chartered accountants having three partners. Presently following matters are under your consideration. पहला A, your firm is conducting the audit of Tahir Limited. A partner in your firm is a close friend of Kashif, who is the financial controller in TL. अच्छा, यहाँ पे ए पार्टनर उसने कहा है, इंगेजमेंट पार्टनर नहीं कहा। ए पार्टनर कैसे? क्योंकि अगर इंगेजमेंट पार्टनर तो कहता है इंगेजमेंट पार्टनर है। ए पार्टनर में और इंगेजमेंट पार्टनर में फर्क है। ऑडिट करें। अच्छा मुझे ये बताइए, Code of Ethics होता है ये सिर्फ ऑडिट क्लाइंट पे अप्लाई होता है कि रिव्यू क्लाइंट्स पे भी? रिव्यू क्लाइंट्स पे भी अप्लाई होता है। अब मैंने ये पढ़ा, फौरन क्या आया जहन में?
Family and personal.
Family and personal relationship. Family and personal relationship क्या जहन में आया आपके? फैमिली एंड पर्सनल रिलेशनशिप आ रहा है इस क्वेश्चन को पढ़ के? जी आपके जहन में सोच लें फिर से, फैमिली एंड पर्सनल रिलेशनशिप ही है। अच्छा चलिए ठीक है। और उसके बाद, उसके बाद क्या टीम मेंबर का रिलेशनशिप है कि किसी और बंदे का? किसी और। पहुंच जाए, जल्दी से ढूंढे, तरतीब से चलना, ये नहीं कि अभी अभी थोड़ी देर पहले ढूंढा है तो उसको बता दे, नहीं, तरतीब से चले। ये मुझे कहां से मिलेगा, किस लिस्ट से? Ten sixty eight one twenty four, मेरा ख्याल है वन ट्वेंटी फोर। अब देखते हैं पहले कौन ढूंढता है। One twenty four, 124 में फैमिली एंड पर्सनल रिलेशनशिप 157 पे पहुंचो, जल्दी से 157 पे पहुंचो, 157 पे पहुंचो। फिर इसके बाद क्लोज फैमिली वही 521.8 आ गया, ठीक है। अच्छा, अब इसमें मुझे ये बताइए, एज इट इज छाप दो,
नहीं
नो।
ठीक है। फिर क्या लिखना चाहिए मुझे? आपने इसमें हाईलाइटिंग की हुई है, जरा मुझे बताइए, दिखाइए कहाँ हाईलाइटिंग की आपने, क्या क्या लिखना है।
यस
सर इम्पोर्टेंट वर्ड्स और फैक्टर्स और सेफगार्ड्स।
सिर्फ शाबाश, ठीक है, काम की बातें सारी हाईलाइट की हैं। उसने इसमें सिचुएशन बताई है। अच्छा, 521.8 इस पैराग्राफ में ए बी सा, सारे को डिस्कस करना जरूरी है?
नहीं सर।
नहीं, क्योंकि उसने वो सिचुएशन बताई हुई है जो कि इन्वॉल्व है, सिचुएशन को रिप्रोड्यूस करने का फायदा नहीं है। इसीलिए मैंने कहा था, अब देखिए कि कितने स्टूडेंट्स ने पूरा, देखिए आपने भी नहीं, आपको एग्जाम में पता चल गया कि काम की चीज़ ये है, मैंने ये लिखनी है, मैंने पूरा पैराग्राफ नहीं छापना, आपने हाईलाइट किया है, हाँ आपको पता चल गया पूरा पैराग्राफ नहीं छापना, शाबाश। किधर है,
कुछ नहीं किया।
ये सेम प्रीवियस है।
सर हमने सिचुएशन
आपने हाईलाइट किया ही नहीं हुआ कुछ,
सर सेम प्रीवियस है। आपने मतलब सेम एज प्रीवियस जो
सेम प्रीवियस, तो भाई सेम एज प्रीवियस का मतलब कि उसको रेलिवेंट चीज़ को हाईलाइट तो करना है ना। किधर किया आपने हाईलाइट? कोई नहीं किया हुआ आपने हाईलाइट, सिर्फ वो दो पॉइंट किए हुए था हेडिंग वाले टाइप के। किधर हाईलाइट? जी
सर हमने इवैल्यूएट तो करना ही नहीं, तो ये वाला तो पैराग्राफ हमारा रेलेवेंट ही नहीं।
इवेल्युएट करना ही नहीं, बेहतर यही है क्वेश्चन में कहें या ना कहें इवेल्युएट कर दें, क्योंकि समटाइम क्वेश्चन में ऐसा भी करता है क्लियरली नहीं कहता, वो कहता है डिस्कस दी थ्रेट, और फिर कहता है मैंने कहा था ना डिस्कस दी थ्रेट, इससे मुराद सिग्निफिकेंस भी थी। To be on safe side हम सिग्निफिकेंस लिख देंगे, to be on safe side, क्योंकि लफ्ज़ डिस्कस जो होता है ना इसमें समटाइम वो फिर सिग्निफिकेंस को वैल्यूएट करवा रहा होता है, और आपको लग रहा है कि मार्क्स ज़्यादा हैं तो फिर मेरा है कोई हर्ज। क्लियर? तैयार है? चले ये तो पहले आप कर चुके थे, आगे चलते हैं। B, Your firm has been approached by Javed Limited for the advice regarding investment in Kamran Limited, KL. Spouse of a partner of the firm holds 500,000 shares in KL. ये तो बहुत इससे आसान तो फाइनेंशियल इंटरेस्ट है ना, फाइनेंशियल और इमीडिएट फैमिली मेंबर के पास शेयर्स हैं। शाबाश, फौरन पहुंचे, फौरन फौरन बताइए, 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 अपनी वैल्यूएशन के मुताबिक बताइए। मैं फौरन पहुंचा, फौरन फौरन फौरन। क्या था? 124, भूल जाता हूँ बार बार। 124,
Five ten point ten.
124, financial interest five ten, one forty seven, one forty seven, one forty seven, financial interest by come immediate family.
तो इमीडिएट फैमिली भी आपने करवाया।
फाइनेंशियल इंटरेस्ट,
यस सर।
ठीक है, फाइनेंशियल इंटरेस्ट है।
तो हमें फिर क्लोज फैमिली वाला लिखा है।
तो अब आपने ढूंढ लिया, तो कौन सा किस जगह पे डिस्कस हुआ ये?
510.4।
510.4। अच्छा, ये आपको लेक्चर के दौरान में भी मैंने बताया होगा कि 510.10A1 इसमें भी इमीडिएट फैमिली डिस्कस हुआ है, लेकिन इसमें जो कहानी है ना वो ये नहीं है कि इंगेजमेंट टीम मेंबर के इमीडिएट फैमिली मेंबर का क्लाइंट में इंटरेस्ट है, ये नहीं है, बल्कि कहानी क्या है कि इंगेजमेंट टीम मेंबर या उसके किसी इमीडिएट फैमिली मेंबर और क्लाइंट या उसके किसी डायरेक्टर का किसी थर्ड कंपनी में कॉमन इंटरेस्ट है, थर्ड कंपनी में कॉमन इंटरेस्ट है।
Yes. Third.
ये है 510.10 बता रहा है। हमारे किसी इमीडिएट फैमिली मेंबर का इंटरेस्ट है ऑडिट क्लाइंट में, ये कौन सा पैराग्राफ है?
510.4।
510.4। इसमें अगर आप देखें ना, बी में कह रहा है audit team member और any of individual immediate family, वो इंटरेस्ट नहीं रख सकती फाइनेंशियल इंटरेस्ट, ठीक है। आपने कहा ये, और ये गलत है। 510.10 तो है ही गलत ना, वो जो अभी बताया है 510.10A1, ये तो है क्योंकि इसमें तो थर्ड कम है, लेकिन ये भी गलत है। क्यों भला? ये फाइनेंशियल इंटरेस्ट का केस ही नहीं है। फिर से पढ़िए, फिर से पढ़िए इसको, ये फाइनेंशियल इंटरेस्ट का क्वेश्चन ही नहीं है। पढ़े फिर से। Your firm has been approached by Javed Limited for advice regarding investment in Kamran.
Advice
Conflict of interest है
ये कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का है। क्यों? क्योंकि हमारा कोई ऑडिट क्लाइंट है ही नहीं। भाई हमारा कोई ऑडिट क्लाइंट होता ना तो फिर हम इधर फाइनेंशियल इंटरेस्ट की तरफ जाते हैं, सेक्शन 510 की तरफ कब जाते हैं? जब हमारा ऑडिट क्लाइंट होता ना। कामरान लिमिटेड हमारा ऑडिट क्लाइंट है ना जावेद लिमिटेड ऑडिट क्लाइंट है। देख लें, फिर से देख लें, तो उस पर फाइनेंशियल इंटरेस्ट के ऊपर में तो कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की लगेगी। अच्छा मुझे बताइए, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में ढूंढे, आपके पास है 10 सेकेंड, 15 सेकेंड, कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट में ढूंढे कौन सी एग्जाम्पल है या किस जगह पे ये डिस्कस हुआ है और इसमें आपने लिखना क्या है, वो पैराग्राफ नंबर भी बताना है, वो लाइन बतानी है जिसमें एग्जाम्पल है और वो पैराग्राफ बताना है जिसमें इसके थ्रेट सेफगार्ड वगैरह डिस्कस हुए हैं।
Three ten point
मैं फ़ौरन conflict of interest, conflict of interest के लिए किस ten sixty eight, sixty eight में देखो कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, है, है।
three ten point
सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन में कौन सी एग्जाम्पल है जिस पे ये केस बन रहा, बन रहा है?
सातवीं
जी सातवीं, यानी पहली दूसरी तीसरी चौथी पांचवी छठी, सा-, हाँ जी सात, ठीक है।
सातवीं
अच्छा, इससे हमें ये कंफर्म हो गया कि हम सही जगह पे पहुंच गए हैं। अब अगला डिसीजन क्या होता है वाला? सही जगह पे पहुंचने के बाद अगला डिसीजन क्या होता है? पैराग्राफ कौन सा है बताइए, पैराग्राफ कौन सा?
Three ten point eight.
Three ten point eight.
Three ten point, three ten point eight में सिर्फ थ्रेट्स को डिस्कस कर रहा है कि सेफगार्ड भी बता रहा है?
दोनों है सर।
दोनों। चले, ये हमारा सोल्यूशन है। एज इट इज छाप दूं, सिलेक्टेड टेक्स्ट छापना है कि एज इट इज छाप दूं?
नहीं सर। यस।
सिलेक्टेड छापना है ना, बताइए, दिखाइए कहाँ हाईलाइट किया।
Yes sir, selected.
हाँ शाबाश, ठीक, कहाँ हाईलाइट किया है, ठीक है, कहाँ हाईलाइट किया, शाबाश, कहाँ हाईलाइट किया, शाबाश, कहाँ किया हाईलाइट, हाँ बट मैं सारा कुछ ही तकरीबन हाईलाइट कर दिया, रंग बिरंगा सा। एंड पे ये भी नहीं पता चलता कि वो ब्लू कलर वाला कौन सा था और येलो वाला कौन सा था, बल्कि हाईलाइट ही उड़ भी जाती है अगली टाइम तक। हम मेरे साथ इस तरह कुछ बुक्स के ऊपर हाईलाइट की, छः सात महीने बाद देखा उड़ी हुई थी सारी। हाँ ठीक है भाई, पहुंच गए।
जी सर।
अच्छा चलिए, ये तो है अभी हमारी स्टार्ट हुई एक्सरसाइज, आगे चलें, तैयार है?
सर एक क्वेश्चन है सर।
जी जी पूछे पूछे।
सर कई दफ़ा जैसे लास्ट टाइम वाले क्वेश्चन उसने ये किया कि जो सेफ गार्ड्स है ना, कई दफ़ा वो एडिशनल भी डालता है, लेकिन कई दफ़ा वो अकॉर्डिंग टू सिचुएशन वो बिल्कुल स्पेसिफिक वही लिखता है। क्या किया करें?
सम टाइम देखिए, मैंने एंड में आपको यही बताया है, अब 90% चांसेस हैं कि वो, वो वही टेक्स्ट, वही प्रॉब्लम्स होंगी जो कोड ऑफ एथिक्स में डिस्कस किए, इसी में से उसने उसको केस स्टडी की शक्ल दी होगी। लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है कि उसमें कोई एडिशनल इशू होता है जो शायद कोड ऑफ एथिक्स में हमें उसका डायरेक्ट डिस्कशन ना मिले, वहाँ पे हमने क्या करना है, अपनी जजमेंट अप्लाई करनी है।
सर जैसे
वहाँ पे आपको अपनी जजमेंट अप्लाई कर, आगे देखते हैं क्वेश्चन को, अब देखें आपका मसला हल होता है कि नहीं, अगर नहीं हुआ तो एंड में दोबारा पूछ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये, रिक्वायरमेंट में क्या कह रहा है? Evaluate the above situation and identify threats if any and related safeguards. Code of ethics का क्वेश्चन है, तैयार?
पार्ट ए पार्ट ए की अलहदा रिक्वायरमेंट।
अच्छा सॉरी, पार्टी के लिए। Discuss the above scenario in the light of code of ethics assuming the said client is a public interest entity. Clear हो गया? Code of ethics का क्वेश्चन। अच्छा, पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी, कुछ पैराग्राफ, कुछ सिचुएशन के अंदर उसने लिस्टेड और अनलिस्टेड कंपनी की अलहदा डिस्कशन किया है। कुछ पैराग्राफ में कहता है ये सारी डिस्कशन हर तरह के क्लाइंट के लिए है, फॉर ऑल ऑडिट क्लाइंट्स। और फिर कहता है अगर लिस्टेड क्लाइंट है तो ये एडिशनल चीज है। ये पता है ना आपको पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी किसको कहते हैं? Listed client. An audit client of Akbar Ali and Company has approached your firm for appointment as internal auditor. Audit client है किसका? अकबर अली एंड कंपनी का। किसके पास आया? हमारे, हम अकबर अली एंड कंपनी है,
यस सर। नहीं, अभी बताया नहीं।
हमारी फर्म का नाम क्या? अकबर अली एंड कंपनी। पहले तो ये डिसाइड कर लें, नहीं क्योंकि फिर वो कहता है कि आप, आप उसके मैनेजर है और वो आपके पास आया। कह रहा है अकबर अली एंड कंपनी का ऑडिट क्लाइंट हमारे पास आया। क्या कह रहा है? एज इंटरनल ऑडिटर काम कर लें। Your firm and Akbar Ali and Company Chartered Accountants have a common quality control department and share common quality control policy and procedure. तो ठीक है, हम उसके तो नहीं है ऑडिटर। हाँ, ये जो उसने शेयर कॉमन क्वालिटी, इसका नहीं। Discuss the above scenario in the light of code of ethics, assuming the said, said client is a public interest entity. Ji network firm है, क्या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं?
ये सिक्स ज़ीरो
फॉरन सिचुएशन कहाँ पे डिस्कस हुई है?
Six
सिचुएशन कहाँ पे डिस्कस हुई है? 124, 124 पे गया मैं। इंटरनल ऑडिट सर्विसेज 192 और 192 पे जाके अब 192 पे मैं गया, रेलिवेंट सेक्शन पे पहुंच गया आप। अब उसने लिखा ऑल ऑडिट क्लाइंट्स, इसमें उसने, उसने सर्विस की एग्जांपल्स वगैरह बताई है, ये तो हर वो कभी पूछेगा नहीं हमसे।
Five point five. Six zero five point
लिस्टेड क्लाइंट्स वाली की तरह, हाँ 605.5, ठीक है, 605.5 ये है वो जो जिसके ऊपर उसने बेस किया हुआ है।
six zero five
वो कह रहा है कि जी फर्म और नेटवर्क फर्म, और हम चूंकि नेटवर्क फर्म है हम भी कवर हो रहे हैं, shall not provide if audit services right if it relates to these area. Clear हो गए, यहां पे पहुंच गए। अच्छा, अब इसमें मार्क्स ज्यादा है
यस सर। तीन पॉइंट्स साथ में।
तो इसमें क्या ऑल ऑडिट क्लाइंट्स वाली कोई इंफॉर्मेशन भी आएगी?
Yes sir, net firm की डेफिनेशन उसको एक्सप्लेन करेंगे।
वो नेटवर्क फर्म है।
हाँ ये कोड ऑफ एथिक्स
Then onward
sir पहले डिस्कस करते हैं ब्रीफली।
क्योंकि हम आपस में क्या शेयर कर रहे हैं? कॉमन पॉलिसी तो इसलिए हम उधर
पहले नेटवर्क फर्म की डेफिनेशन
ठीक है, पहले तो आप उसको रिलेट कर देना कि ये नेटवर्क फर्म है और Code of Ethics की रिक्वायरमेंट नेटवर्क फर्म पे भी अप्लाई होती हैं। फिर उसके बाद थ्रेट, थ्रेट तो डिस्कस, थ्रेट इसमें डिस्कस नहीं किया उसने, है ना? थ्रेट डिस्कस करना चाहिए ना।
सर हम एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते तो फिर थ्रेट।
नहीं, अच्छा थ्रेट फिर भी डिस्कस एक्सेप्ट क्यों नहीं कर सकते, ये तो बताना है ना।
जी जी।
थ्रेट्स की वजह से एक्सेप्ट नहीं करते। तो यहाँ पे सेल्फ रिव्यू थ्रेट ऊपर लिखा हुआ है 605.1 में, तो यहाँ पे हम थ्रेट को भी डिस्कस करेंगे। एक फर्म का स्टेटस डिस्कस कर दिया, दूसरा थ्रेट डिस्कस कर दिया, और तीसरा जो पैराग्राफ में रिक्वायरमेंट्स था। ठीक है, मजीद सोल्यूशन भी इसका आई कैप का रीड कर लीजिएगा कि उसमें क्या कह रहा है। ठीक है, उसमें क्या कह रहा है, इसमें कोई कोई मजीद कोई और चीज़ तो नहीं डिस्कस कर रहा।
सर लॉजिकली अगर देखें वो थ्रेट राइज हो ही नहीं सकता, अलाउड ही नहीं है।
नहीं, पहले थ्रेट होता है बाद में सेफगार्ड होते हैं कि पहले सेफगार्ड बाद में थ्रेट?
बाद में
थ्रेट आया तो हमने कहा ना एक्सेप्ट ना करना इसको। सिचुएशन में जो थ्रेट अराइज हो सकता है ना वो हमने डिस्कस करना है, वो हमने डिस्कस करना है। ये सेफगार्ड होता है कि क्लाइंट को एक्सेप्ट ना करे, ये एक सेफगार्ड होता है। ठीक है। B, Sameer works as manager assurance in your firm. He has close personal relationship with Saqib, who is the CFO at one of your audit client. However, you have not assigned that client to Sameer. Evaluate the situation, identify threats. मुझे डायरेक्ट पैराग्राफ बता दें जो आपने यहाँ पे रिप्रोड्यूस करना, जिसके ऊपर क्वेश्चन बेस कर रहा है। पैराग्राफ किस Code of Ethics के किस पैराग्राफ पे बेस कर रहे हैं ये केस स्टडी?
इंश्योरेंस मैनेजर है लेकिन उसका करना ही है।
ये तो हमारा वही केस बन गया ना, शायद अभी थोड़ी देर पहले किया है कि टीम मेंबर के अलावा किसी बंदे का पर्सनल रिलेशनशिप हो, वो जो लास्ट पैराग्राफ था। बट ठीक है, ये पहुंच गए ना इस पे। पहला सेक्शन कौन सा है?
Five
personal and family relationship वाला। दूसरा डिसीजन सब सेक्शन कौन सा है? अदर देन टीम मेंबर। ठीक है, other than team member employee of the firm का क्लाइंट कंपनी में रिलेशनशिप है। ठीक, ये हमने अभी डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट विंटर 19 का क्वेश्चन।
sir जून इक्कीस का क्वेश्चन।
भाई पहले इसको प्रैक्टिस इसको प्रैक्टिस कर लेना, पहले इसको प्रैक्टिस कर लें। Your firm, sorry, requirement, evaluate the threats in the above scenario and discuss whether the firm can continue providing the services to both the clients till conclusion of the audit. Your firm Hatim Manzoor and Company Chartered Accountant is the auditor of Paints Limited for the year ending 31st December 2019. On 1st December 2019, PL has acquired controlling interest in Brush Limited. Your firm also has a contract with BL for providing accounting and bookkeeping. Contract किसके साथ है?
B L
B L के साथ।
Accounting and book keeping services का। और हमारा ऑडिट क्लाइंट कौन है?
P L
P L.
P L
PL. तो दोनों दोनों सेपरेट है ना, कोई इशू नहीं है।
एक्विजिशन हो गया।
एक्विजिशन हो तो इसका मतलब है हाँ बिल्कुल एक्विजिशन हो गई तो अब वो रिलेटेड एंटिटी बन गई, हमने उससे भी इंडिपेंडेंट होना है। अच्छा ठीक है। BL has requested your firm to keep providing the services until alternate solution is worked out. तो ढूंढे कौन सा पैराग्राफ कोड ऑफ एथिक्स इसको डील करता है। ये तो accounting and book keeping services वाला ना, ये तो बहुत आसान है। फौरन मैं 124 पे गया, 124 पे गया,
Sir merger and acquisition
124 पे accounting and book keeping services 601, ये सॉरी 179 है, पेज 179 है।
ये मर्जर एंड एक्विजिशन नहीं है।
Merger and
हाँ ये accounting and book keeping services का क्वेश्चन नहीं है, अकाउंटिंग एंड बुक कीपिंग का क्वेश्चन नहीं है। हालांकि देखे सर्विसेज वही है, लेकिन ये असल में हम अपने क्लाइंट को प्रोवाइड नहीं कर रहे और उसकी रिलेटेड जो ये बेसिकली थ्रेट अराइज हुआ है ना, ये अराइज हुआ है मर्जर एंड एक्विजिशन की वजह से। आपको बताया अगर थ्रेट सर्विस पहले परफॉर्म कर चुके हों और फिर हम ऑडिटर अपॉइंट हो रहे हैं, यानी थ्रेट एग्जिस्ट करता है at time of acceptance of audit, वो फिर अलहदा का केस बन जाता है। और अगर ड्यूरिंग ऑडिट कोई नॉन इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं वो अलहदा केस बन जाता है। एक्सेप्टेंस वाला जो है वो उस प्रोविजन में कवर होता है कि throughout the period, engagement period हमने इंडिपेंडेंट होना है। इसी तरह मर्जर एंड एक्विजिशन की वजह से जो थ्रेट राइज होगा वो मर्जर एंड एक्विजिशन में आएगा। इसका रेलिवेंट सेक्शन कौन सा आप ढूंढे फिर, merger and acquisition
Point seven
four
Twenty point one sir
Four hundred point seven zero.
400.70।
Seven
और उसके बाद सेवन वन भी आ गई।
तो आगे वाले भी आ गए
हाँ जी, मर्जर एंड एक्विजिशन पहुंच गया इसके ऊपर। अच्छा, अब मुझे बताइए इसमें आपने लिखना क्या है, थ्रेट्स क्या हैं, सेफ गार्ड्स क्या हैं, लिखे हुए हाईलाइट किया हुआ है आपने? 400 दिखाइए किधर है, 400.7 नहीं किया हुआ, और ये अहम है,
नहीं क्या सर।
अच्छा ये मैंने भी करना है।
नहीं किया, कब करना है?
अभी सर आज।
400.7, शाबाश। 400.7 किधर किया हुआ है?
अंडरलाइन किया हुआ है।
अंडरलाइन, चलो ठीक है, अंडरलाइन भी चलेगा, ठीक है, शाबाश, ठीक है। तो इसमें आपको इसका थ्रेट और सेफ गार्ड क्लियर हो गए, ठीक है।
Yes
इसमें क्या कह रहा है, कोई स्टूडेंट समरी बता सकता है इसकी जो उसने लिखा हुआ है इसके अंदर कि वो क्या कह रहा है? क्या हम आ, ब्रश लिमिटेड को book keeping and accounting services continue कर सकते हैं? कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? अगर वो कह रहे हैं कि जी ब्रश लिमिटेड वालों ने कहा हमारे पास कोई अल्टरनेट अरेंजमेंट नहीं है, अब वो तो हमें पीएल ने एक्वायर कर दिया, पीएल की वजह से हमें छोड़ के तो ना ना जाए, हमारे पास तो कोई अकाउंटेंट ही नहीं है। ब्रश लिमिटेड वाले ये कह रहे होंगे ना इनको,
yes sir.
तो क्या कंटिन्यू कर सकते हैं कि क्विट करना पड़ेगा लाजमी?
सर है एक
आपने पैराग्राफ हाईलाइट की है ना, हाईलाइट जो किया वो उससे पढ़ के बताएं क्या कहता है। मुझे लगता है कि एक टाइम पीरियड दिया हुआ उसने,
यस
यस सर दिया हुआ है।
वो टाइम पीरियड क्या है?
सर पहले वो
6 मंथ्स का, लेकिन वो फिर कहता है डायरेक्टर के साथ डिस्कशन भी करनी है।
अगर वो दो चार कोई ना रीजन।
हाँ जी बिल्कुल पहुंच गया ये। अ-, अभी तक मैं देखें आपको कंसेप्ट्स नहीं पढ़ा रहा, मैं सिर्फ आपकी अप्रोच रिफाइन कर रहा हूं कि आपने किस तरीके से क्वेश्चन से रेलिवेंट पैराग्राफ पे जाना है और उसमें क्या चीज़ आपके सोल्यूशन में प्रोड्यूस करनी है। पिक कर रहे हैं, मजीद प्रैक्टिस करें, आगे चलते हैं। नेक्स्ट, अभी आप खुद से पढ़ें,
Overlight of any listed company
चलिए मैं साथ स्टडी करता हूँ। ATL is a long standing listed audit client of your firm. Haris has been the audit engagement partner of ATL for the last 5 years. Firm is considering to appoint Munir as ATL's engagement partner and Haris either as ATL's quality control review partner or client relationship partner. ठीक है, एंगेजमेंट पार्टनर 5 साल तक रहा है। अब वो, वो कह रहे हैं भैया हमने रोटेट करना है, ठीक है रोटेट कर लें, लेकिन कोड ऑफ एथिक्स क्या कहता है, एंगेजमेंट पार्टनर कितने अरसे बाद रोटेट होना चाहिए?
पाँच साल।
एंगेजमेंट पार्टनर
पाँच साल इन केस
पा-, स-,
पाँच साल पाँच साल।
पाँच
Seven years.
पाँच साल बाद
Seven years.
अब कंफ्लिक्टिंग ओपिनियन, कुछ कह रहे हैं स्टूडेंट पाँच साल, कुछ कह रहे हैं सात साल।
Seven years.
Code of Ethics कितने साल कहता है? कितने स्टूडेंट का ख्याल है पाँच साल? कितनों का ख्याल है सात साल?
पाँच हो सकता है।
Code of Ethics सात साल कहता है,
कम्युलेटिव
सर वो सात साल डिस्कस कर सकते हैं।
सात साल कहता है, लेकिन पाँच साल भी कहीं लिखे हुए हैं।
सर वो करता है कि नहीं five years cooling off period.
Code of corporate governance.
नहीं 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 वो
कूलिंग ऑफ फिर कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में,
कॉर्पोरेट
सर वो financial company.
Code of corporate governance में पाँच साल लिखे हुए हैं कि उसमें एंगेजमेंट पार्टनर, आपने एटलीस्ट एंगेजमेंट पार्टनर पाँच साल बाद चेंज होना। अच्छा, वो एक टर्म यूज कर रहा होगा यहाँ पे एंगेजमेंट पार्टनर के बजाय की ऑडिट पार्टनर,
Yes sir.
ठीक है। इससे क्या मुराद है भला? Engagement partner plus quality control reviewer.
Yes sir.
ये जो सात साल वाली प्रोविजन है Code of Ethics की और कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस की पाँच साल वाली प्रोविजन है, ये दोनों के लिए है। यानी आप, आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ। कैफ लेवल पे आपने एक केस स्टडी की होगी जिसमें वो कहता है, लॉ की केस स्टडी थी कि अगर आपके पास शेयर होल्डिंग है या स्पाउस या माइनर चाइल्ड के पास, उन्होंने अपॉइंटमेंट के बाद 90 डेज में उसको Dispose करना होता है।
Disposal.
अगर पार्टनर के पास शेयर्स थे और उसने अपॉइंटमेंट के बाद 90 डेज के अंदर अंदर डिस्पोज करके स्पाउस के नाम ट्रांसफर कर दिए तो ठीक किया।
नहीं।
क्यों? क्योंकि स्पाउस भी उस डिस्क्वालिफिकेशन एरिया के अंदर आते हैं। जब तक आप उससे बाहर के लोगों को सेल नहीं करेंगे डिस्पोजल वैलिड नहीं है। उसी तरह जो डिस्क्वालिफिकेशन है ना पाँच साल और सात साल की, सात साल Code of Ethics और पाँच साल कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस के मुताबिक, और वो कह रहा है दोनों डिस्कस करें, ठीक है। कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इस क्वेश्चन में इंपैक्ट सिर्फ इतना आया कि हमने पीरियड पाँच साल रखना है, सात साल नहीं, डिस्कस कर देंगे दोनों, डिसीजन हमने पाँच साल के मुताबिक करना है, लेकिन उसमें एंगेजमेंट पार्टनर भी नहीं होना चाहिए और क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर के तौर पे भी उसे काम नहीं करना चाहिए। वो कह रहा है मैं एंगेजमेंट पार्टनर तो नहीं रहूंगा लेकिन क्वालिटी कंट्रोल रिव्यूअर रहूंगा, उसके लिए भी सेम रिस्ट्रिक्शन है, उसके लिए भी सेम। तो बताइए क्या हारिस, हारिस यहाँ पे एंगेजमेंट पार्टनर को छोड़ के क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू पार्टनर बन सकता है?
नहीं बन सकता।
दो साल के लिए बना।
क्वालिटी कंट्रोल बन सकता है? कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस कहता है नहीं बन सकता, ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पे ना उसने क्लाइंट रिलेशनशिप पार्टनर का को भी डिस्कस किया है, ये मुझे नजर नहीं आया कहीं, Code of Ethics में भी नजर नहीं आया और कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में भी जितना मैंने देखा मुझे इसमें नजर नहीं आया। इसके ऊपर मैं कमेंट नहीं कर सकता कि क्लाइंट रिलेशनशिप पार्टनर का क्या स्टेटस है और उसने कहाँ से उठाया, ठीक है। कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस एक फिर मैं डिटेल में देख लूंगा, मे बी उसमें ये कंसेप्ट इन्वॉल्व हो रहा हो। Code of Ethics में बहरहाल क्लाइंट रिलेशनशिप पार्टनर जो है ये टर्म मुझे नजर नहीं आई। भाई कंसेप्ट समझ आ गया? अच्छा, इसमें ज़रा बताइए रेलिवेंट सेक्शन कौन सा ढूंढे, जल्दी से ढूंढे।
Five four
Point five.
और आपने मुझे वो बताना है जहां पे उसने पीरियड मेंशन किया हुआ है, सेवन ईयर के फाइव year.
Five point five.
Yes sir.
ये केस कौन सा, सेक्शन कौन सा बनता है?
Long association.
Long association वाला। और लॉन्ग एसोसिएशन पार्टनर की, क्या उसने पार्टनर की और दूसरे टीम मेंबर्स की अलग बताई हुई है? Long association one four one sixty eight,
One sixty nine.
All audit clients. ये कौन सा लिस्टेड क्लाइंट है?
Yes.
तो इस पे हमने पब्लिक इंटरेस्ट एंटिटी पे पहुंचना है। हाँ, वो कह रहे देखिए एंगेजमेंट पार्टनर भी नहीं बन सकते और एंगेजमेंट क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू नहीं बन सकते।
की और पार्टनर
ठीक है, कितने साल तक? सात साल तक। ये सेवन क्यूमुलेटिव ईयर हाईलाइट किया आपने, दिखाया मुझे? हाँ सर, सेवन हाईलाइट किया हुआ क्या, दिखाया मुझे? किया हुआ हाईलाइट?
और सेवन
शाबाश,
अंडरलाइन
सेवन के बाद ठीक है, शाबाश। देखिए, लेकिन ये Code of Ethics कह रहा है और कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस क्या कहता है?
पाँच साल।
पाँच साल, फाइव ईयर्स। तो हमने Code of Ethics की रिक्वायरमेंट को भी डिस्कस करना है और कोड ऑफ कॉर्पोरेट दोनों को डिस्कस करना है।
सर क्लाइंट्स में कंप्लायंस में हम प्रेफरेंस किसको देंगे? कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस को देंगे?
दोनों का पूछना।
प्रैक्टिस में तो हम दोनों को कंप्लाई करते हैं और which ever is more strict, ठीक है, उसको कंप्लाई करेंगे। एग्जाम में हमने दोनों को डिस्कस करना है।
यस।
Code of Ethics ये कह रहा है, कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस ये कह रहा है, दोनों की रिक्वायरमेंट्स।
ये कोड ऑफ
उसमें फर्क सिर्फ कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस को सिर्फ ईयर्स का है, टाइम का है। ये कह रहा है सात साल, वो कह रहा है पाँच साल, खत्म, और फर्क नहीं है।
ये कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस आप शेयर करेंगे?
हाँ, कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस का जो रेलिवेंट सेक्शन है, बिल्कुल मैं क्लास के एंड में मुझे याद कराइएगा, मैं शेयर करूंगा आपके साथ। ये क्लियर? क्वेश्चन को पढ़ के रेलिवेंट पैराग्राफ पे पहुंच गए हैं। चलिए, मैंने सिर्फ यही इंश्योर करना है आज कि क्वेश्चन को पढ़ के आप रेलिवेंट पैरा और रेलिवेंट पैराग्राफ में आपने हाईलाइटिंग की हो कि लिखना क्या क्या है, काम की चीज़ें। चलिए, ये एक बड़ा क्वेश्चन आ गया अब हमारे पास। कह रहा है discuss the categories of threats involved and advise possible course. जी, पहले ए पार्ट जी, अब आप कीजिए सॉल्व इसको।
पढ़ लिया जी?
Yes sir.
अच्छा, अब इस केस स्टडी में कौन सा इशू डिस्कस हुआ है या कौन कौन सा इशू डिस्कस हुआ है जो हमने ढूंढना है?
Fees
जी, overdue fees और
overdue fees reduction.
Reduction की बात कर रहे हैं।
रिडक्शन की फीस, जिसे हम अंडर कटिंग का नाम भी देते थे। दो इश्यूज है, कोई और इशू तो नहीं है? आप मुझे बता दीजिए कि ओवरड्यू फीस का पैराग्राफ कौन सा है, सिर्फ मुझे उस पैराग्राफ तक पहुंचा दें।
Sir four ten.
Four ten, Four ten point seven आपने कहा, देखें फोर टेन पॉइंट सेवन ही है,
Four ten point seven.
ये
हाँ, फीस ओवरड्यू। और फिर इसके बाद आप बता दीजिए ये जो उसने फीस रिड्यूस करने का कहा है ये कौन सा पैराग्राफ है? ये तो इधर कोई भी नहीं है। ओवरड्यू फीस और कंटिंजेंट फी है, तो इसमें मैं अपनी जजमेंट अप्लाई कर दूं।
No sir.
एक मिनट है, ढूंढे जरा ये किस जगह पे है।
Sir ये थ्री थर्टी में थ्री थर्टी।
थर्टी में
नहीं नहीं, एक मिनट है, भाई को ढूंढने दें, कहाँ से तेरी इधर ढूंढ ढूंढे ये Code of Ethics में किस जगह पे है कि फीस क्लाइंट कम करने को कहे तो हमने क्या करना है, ये इशू डिस्कस कहाँ हुआ है? आपने ढूंढ लिया?
Yes sir.
और और इसमें।
हाँ जी, जी
Yes sir.
नहीं मिला।
Three thirty point four.
क्या फीस सिर्फ 124 वाली लिस्ट में डिस्कस हुई है
Three thirty में बनी है।
कि 68 वाली में भी हुई है?
Yes sir.
तो अगर हमें इस वाली फीस में 124 वाली फीस में ये नहीं मिला तो जाके 68 वाली फीस में देख लें। अच्छा, उसमें स्टूडेंट ने कहा कि सर फर्क है, फर्क क्या है? प्रोबेबली अगर सही मैं आपका कंसेप्ट पिक कर पाया तो ओके कीजिएगा, वरना बता दीजिएगा कि सर ऐसे नहीं, मेरे दिल में दूसरी बात थी। फर्क ये लग रहा है कि उसमें डिस्कशन कर रहा है कि अगर आपने प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज कर सकते कि नहीं, इसको डिस्कस कर रहा है।
यस
क्योंकि कहता है कि क्लाइंट को अट्रैक्ट करने के, घेरने के चक्कर में आप हो सकता है फीस कम कर दें जिससे क्वालिटी इफेक्ट हो। लेकिन यहाँ पे जो केस स्टडी में डिस्कस कर रहा है, प्रीडिसेसर ऑडिटर है ही नहीं, पिछले साल की भी हम ऑडिटर, अब, अब हम हमसे कह रहा है, यही फर्क ज़हन में आया।
यस यस
तो ये सिचुएशन कोड ऑफ एथिक्स में डिस्कस नहीं हुई, तो मैं क्या करूं, अपनी जजमेंट अप्लाई कर दूं। अब, अब देखें मिलती जुलती है। अब कोड ऑफ एथिक्स का जजमेंट अप्लाई करनी है हमने, कोड ऑफ एथिक्स का जो रूह है उसको समझे। कोड ऑफ एथिक्स ने क्यों ये कहा कि प्रीडिसेसर ऑडिटर से कम फीस चार्ज नहीं करनी, ताकि हम कंपटीशन के चक्कर में प्राइस गिरा के क्वालिटी को ना गिरा दें, जैसा नॉर्मली दूसरे सेक्टर्स में होता है। तो क्या पिछले प्रीडिसेसर ऑडिटर कम फीस, तो क्या इसी तरह ये रिस्क नहीं है कि हमें अगर खतरा हो कि क्लाइंट रोटेशन कर सकता है ऑडिटर की, तो हमने पिछले साल के ऑडिटर भी हम थे, हम जानबूझ के फीस कम कर दे ताकि क्लाइंट को बेनिफिशियल लगे, हमें इंगेज करे और वो हमें रोटेट ना करे। क्या ऐसा पॉसिबल है कि नहीं? तो वो ही उसी पैराग्राफ का कंसेप्ट, हालांकि उस पैराग्राफ में ये सिचुएशन उसने डिस्कस नहीं की, थोड़ा सा फर्क है, लेकिन क्या यहीं पे अप्लाई होता है कि नहीं? तो क्या हम ये कहें कि कब फीस कम कर सकते हैं? नहीं, वो कहता है नहीं कर सकते सिवाय एक सिचुएशन के, scope and quantum of work कम हो, और आप स्कोप क्वांटम ऑफ वर्क को डिस्कस कर देंगे। ठीक है, बाकी जब आप इसका सोल्यूशन पढ़ेंगे उसमें मजीद बता रहा है वो कि जी उसको जी
ये देखें ना कि वो कह रहे हैं टू प्लांट्स कम हुए हैं उसके ना क्लोज हो गए।
हाँ जी टू प्लांट, वो देखिए वो अब आगे हमारी जजमेंट है। सम टाइम ऐसा होता है कि प्लांट कम होने की वजह से हमारा काम बढ़ जाता है, लाजमी नहीं है। एक क्वेश्चन में उसने पता नहीं, मुझे याद नहीं एग्जैक्टली किस लेवल का क्वेश्चन, किस बॉडी का क्वेश्चन था, उसमें उसने कहा पिछले साल क्लाइंट को प्रॉफिट हुआ था, इस साल क्लाइंट को लॉस हुआ है, उसके एक्सपेंसेस बहुत बढ़ गए हैं। तो उसने कहा है कि quantum and scope of work कम है क्योंकि लॉस हो गया है, तो आप फीस कम कर दें। तो यहाँ पे quantum and scope of work कम हुआ है क्या?
ज़्यादा
सोल्यूशन में उसने कहा हम नहीं ज्यादा हुआ है, गोइंग कंसर्न इशू भी आ सकता है, रिस्क हमारा बढ़ सकता है, और फिर रिस्क वगैरह गोइंग कंसर्न को बिल्कुल साइड पे रख दें, एक्सपेंसेस की ट्रांजैक्शन पिछले साल की निस्बत ज्यादा है, उसकी वजह से लॉस हुआ, वो एक अलग चीज है, ट्रांजैक्शन तो ज्यादा ना, तो हम अपनी फीस का प्रॉफिट या लॉस को देकर डिसाइड करते हैं, नहीं?
गोइंग कंसर्न इशू भी आ सकता
तो ये डिस्कशन हमने उसमें सोल्यूशन में भी शायद की होगी।
रिडक्शन की जो बात करें वो कह रहे हैं कि करंट ईयर की जो फीस है ना उसको कम करें, वो नेक्स्ट ईयर की बात कर रहा।
हाँ, तो करंट ईयर की फीस में भी सेम कंसेप्ट, देखिए करंट ईयर,
वो कह रहा है कि अगली हुई हुई है।
करंट ईयर की फीस में भी तो इसी तरह होगा ना, हम इस साल की फीस किस लिए कम कर रहे होंगे, ताकि वो हमें रिटेन रखें, रिटेन रखें। तो कंसेप्ट डायरेक्टली डिस्कस नहीं हुआ, लेकिन सिमिलर सिचुएशन, मिलते जुलते सिचुएशन डिस्कस हुई है, हम अपनी जजमेंट अप्लाई करके कंसेप्ट इसके बता रहे हैं थ्रेट्स और सेफगार्ड। क्लियर हुई ये चीज? अच्छा चलिए अब नेक्स्ट पार्ट बी की तरफ चलते हैं।
अब आपने किसी ने बोलना नहीं है, हर स्टूडेंट क्वेश्चन को पढ़े और या तो वो पैराग्राफ सामने रखे खोल के, या पेंसिल से साइड पे लिख ले कौन सा पैराग्राफ इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, मैं खुद जाके चेक करूँगा आप सही पैराग्राफ पे पहुँचे कि नहीं। ये ऑनलाइन वाले स्टूडेंट्स भी रीड करें इसको और डिसाइड करें। अ, तीन चार मिनट के बाद हम वापस आके इसकी डिस्कशन करेंगे। जी, आप किस नतीजे पे पहुँचे?
Sir, family and personal relationship.
Family and personal relationship है। ये कैसे नतीजा आपने निकाला कि फैमिली एंड पर्सनल रिलेशनशिप है? क्योंकि उसका भाई इन्वॉल्व है, टीम मेंबर, लेकिन टीम मेंबर का भाई क्लाइंट पे तो काम नहीं कर रहा ना, क्लाइंट का एम्प्लॉय तो नहीं है, क्लाइंट में किसी पोस्ट पे काम नहीं कर रहा। आप किस नतीजे पे पहुँचे?
The close family uh, of an audit team member.
Close family member, आप भी सेम नतीजे पे पहुँचे क्योंकि उसका ऑडिट टीम मेंबर का भाई का जिक्र है, लेकिन भाई का जिक्र किस लिए है? ये तो कैफ लेवल के स्टूडेंट इस तरह की गलती करते हैं। उन्हें बताया ना ऑडिट टीम मेंबर के भाई के पास शेयर्स हैं, वो कहते हैं क्लोज फैमिली मेंबर वाला, ये, आ, आ, एम्प्लॉयमेंट वाला कि क्लोज फैमिली मेंबर जो है इसमें क्लाइंट पे एम्प्लॉय है, नहीं क्लाइंट पे एम्प्लॉय नहीं है, वो, वो तो फाइनेंशियल इंटरेस्ट आएगा, एम्प्लॉयमेंट रिलेशनशिप पर्सनल रिलेशनशिप नहीं आएगा। ऑडिट टीम मेंबर के भाई के पास क्लाइंट के शेयर्स हों, फाइनेंशियल इंटरेस्ट आएगा कि पर्सनल रिलेशनशिप आएगा? कौन सा, कौन सी सिचुएशन आएगी? ऑडिट टीम मेंबर के भाई के पास क्लाइंट के, ऑडिट क्लाइंट के शेयर्स हैं, फैमिली एंड पर्सनल रिलेशनशिप का केस है या फाइनेंशियल इंटरेस्ट का? फाइनेंशियल, क्यों भाई इन्वॉल्व तो है इसमें, लेकिन भाई का फाइनेंशियल इंटरेस्ट है। यहाँ पे भी भाई इन्वॉल्व तो है लेकिन क्लाइंट में एम्प्लॉय नहीं है, सिर्फ क्लाइंट को सर्विस प्रोवाइड कर रहा है या गुड्स एंड सर्विस प्रोवाइड कर रहा है।
यस
कौन सा केस है
सही है।
भाई? हाँ बिल्कुल, बिजनेस रिलेशनशिप, बिजनेस रिलेशनशिप वाला है। लेकिन बिजनेस रिलेशनशिप वाले में दो केसेस हैं। अच्छा मुझे ये बताइए, बिजनेस रिलेशनशिप वाले में उसने दो चीजें डिस्कस की। एक, अगर ऑडिट क्लाइंट से टीम मेंबर या उनके रिलेटिव या फर्म गुड्स बाय करें, एक चीज, एक सिचुएशन ये है कि फर्म क्लाइंट फर्म से बाय करे या टीम मेंबर से, समझ रहे हैं? यानी टू वे चलती है ना। देखें, ये है ऑडिटर, ऑडिट फर्म या टीम मेंबर, यह है क्लाइंट या उसके ऑफिसर और डायरेक्टर।
बिजनेस रिलेशनशिप क्या है? कि दोनों प्रोफेशनल रिलेशनशिप के अलावा एक दूसरे से डीलिंग करें। Professional relationship as auditor as client. इसके अलावा अगर गुड्स एंड सर्विसेज एक दूसरे से बाय करें, ये बिजनेस रिलेशनशिप में आता है। बिजनेस रिलेशनशिप के और भी एग्जांपल्स है, इकट्ठे मिलकर जॉइंट वेंचर वगैरह कर लिया। अब इसमें वो फर्दर दो चीजें बताता है, दो एग्जांपल देता है। एक, अगर ऑडिट फर्म क्लाइंट से गुड या सर्विसेज बाय करे, ऑडिट फर्म क्लाइंट से गुड्स या सर्विसेज बाय करे, ये उसने बिजनेस रिलेशनशिप के एंड में लिखा हुआ है सिचुएशन। और दूसरी सिचुएशन क्या है? क्लाइंट ऑडिट फर्म से सर्विसेज बाय करे। ये बेसिकली यही है केस। इसमें ऑडिट फर्म या टीम मेंबर क्लाइंट से चीजें नहीं खरीद रहे, बल्कि क्लाइंट ऑडिट फर्म या उसके टीम मेंबर से सर्विसेज एक्वायर कर रहा है। तो दोनों समझ रहे हैं ना, एक है फ्रॉम और एक है टू, एक है, दोनों सेशन बिजनेस रिलेशनशिप में डिस्कस हुई हैं, लेकिन एक हुई है बाइंग गुड्स एंड सर्विसेज में और एक हुई है, एक है 520.6 पैराग्राफ, एक है 520.4 पैराग्राफ। अगर आपको केस स्टडी में ये कहता है ना कि ऑडिट फर्म या टीम मेंबर क्लाइंट से गुड या सर्विसेज बाय कर रहे हैं, आपने 520.6 में आना है बाइंग गुड्स एंड सर्विसेज में। और अगर आपको कहे कि ऑडिट क्लाइंट ने सर्विसेज एक्वायर की हैं टीम मेंबर से, तो फिर आपने 520.4 को डिस्कस करना है। लेकिन 520.4 में उसने सिर्फ थ्रेट्स और सिग्निफिकेंस को डिस्कस किया है, उसने सेफ गार्ड डिस्कस नहीं किया। तो हम सेफ गार्ड 520.6 ए टू वाले ही अप्लाई करेंगे, क्योंकि सिचुएशन वही है। कुछ समझ आई बात की?
लेकिन सर यहाँ पे ये सेफ गार्ड लगता ही नहीं। वो कह रहे हैं कि ऑडिट कंप्लीट हो गया।
यहाँ पे हाँ हाँ ऑडिट जो है, क्या कह रहा है ऑडिट, एक मिनट है ना।
रिव्यू कर रहे हैं ना वर्किंग पेपर्स
हाँ जी, तो इसका क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवाएंगे। अगर ऑडिट चल रहा होता हम क्या करते? सबसे पहले अगर अभी ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट ना हुई होती, हम क्या कहते? ये ट्रांजैक्शन ना करें। जैसे समटाइम क्लाइंट सिर्फ ऑफर करता है या क्लाइंट सिर्फ अपनी इंटेंशन शो करना करें, बात उससे आगे निकल गई, गुड या सर्विस प्रोवाइड कर दे। अगर गुड या सर्विस प्रोवाइड कर दिया हमारे किसी टीम मेंबर ने, लेकिन ऑडिट अभी चल रहा है, हम क्या करते हैं?
इंडिविजुअल रिमूव कर
इंडिविजुअल को रिमूव कर उसके काम का क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवाते हैं। अब यहाँ पे भाई कह रहे हैं कि वो उसने क्वेश्चन में कहीं कहा है कि ऑडिट कंप्लीट हो चुका है, लिखा हुआ है उसने क्वेश्चन में कहीं,
सब रिव्यू ऑफ वर्किंग पेपर
चले कंप्लीट रिव्यू के अब कुछ कर सकते हैं कि नहीं? भाई कह रहे हैं अब कुछ नहीं कर सकते।
अप्रोप्रिएट रिव्यूअर अपॉइंट कर
अप्रोप्रिएट रिव्यूअर को अपॉइंट कर देंगे कि कहीं इस इंटरेस्ट की वजह से, थ्रेट की वजह से क्लाइंट को कोई फेवर तो नहीं दी गई, और अगर फेवर कोई दी गई है तो उसको एरिया रीपरफॉर्म भी हो सकता है।
सही है रिव्यूअर वाला तो इधर नहीं लिखा।
जजमेंट जजमेंट
सर एक और एक और पहलू भी है इसका।
सर इन्होंने आंसर में लिखा है फाइव कैप के आंसर में।
जी जी। क्या? रिव्यूअर वाला?
Sir, the code recognize that the fact that it is impossible to define every situation and there
हाँ वो वो तो मैंने बता दिया ना, वो तो code of code of ethics ने लिखा हुआ है कि हमारे लिए इम्पॉसिबल है। ठीक है, बिल्कुल सही आपने वो कहता है हमारे लिए इम्पॉसिबल है कि हम प्रैक्टिस में हर सिचुएशन जो एथिकल इशू अराइज करती है ना, उसको कोड ऑफ एथिक्स में डिस्कस करें। इसलिए जो सिचुएशंस आपको बताई गई हैं उसमें तो आपने वैसे काम करना जैसे कहा गया है। इसके अलावा ऐसी सिचुएशन पॉसिबल हैं जिनमें एथिकल इशू अराइज हो, उस सिचुएशन में फिर आपने क्या करना है? जजमेंट, इसी नॉलेज को यूज करते हुए जजमेंट अप्लाई करने हैं।
इसका मतलब है कुछ एथिक्स जो हैं कोड में
इसका मतलब है कुछ सिचुएशन मैंने पहले स्टार्ट में बता दिया था, कुछ सिचुएशन ऐसी हो सकती हैं जो कि एग्जैक्टली आपको कोड ऑफ एथिक्स से ना मिले, लेकिन वो सिचुएशन बहुत कम होंगी और डायरेक्टली नहीं है ना तो इनडायरेक्टली आपको उसके बारे में गाइडेंस मिल जाएगी। क्या ये थ्रेट इसमें सेफगार्ड रिकमेंड करना कि बहुत मुश्किल था?
sir वही है।
हाँ जी, आगे चलें जी, नेक्स्ट।
सर जाने से पहले
अच्छा, ये पहले ये कीजिए, चलें उसी तरह आपके पास पाँच मिनट हैं, आपने इस क्वेश्चन को पढ़ना है पार्ट ए को सिर्फ, और इशू बताना है कौन सा है, और फिर ये बताना है कि इसका आंसर किस पैराग्राफ में है। वो पैराग्राफ आपके सामने होना चाहिए या आपको नोटबुक में वो पैराग्राफ नंबर लिखना है पार्ट ए का। जी मेरे भाई बताइए, मिली है सिचुएशन आपको कोड ऑफ एथिक्स में कहीं?
Valuation sir.
Valuation services, शाबाश, ये है पेज 124 पे सेक्शन 603, ये वैल्यूएशन सर्विस। जी आप बताइए,
Sir four hundred four hundred point three one पे है।
आपका क्या ख्याल है? ये आपका कहना है कि 603 में ये सिचुएशन डिस्कस नहीं हुई, बल्कि किस पैराग्राफ में डिस्कस हुई है?
Four
400.31 में। जी आपका क्या ख्याल है?
ये सर ये रिलेट करती है फोर हंड्रेड पॉइंट थ्री।
400.31 नहीं, ये वैल्यूएशन सर्विस से क्यों नहीं रिलेट करती 603 से?
सर ये वैल्यूएशन तो हमने दे दी है वो सर
क्योंकि वैल्यूएशन सर्विसेज देखिए दो सिचुएशन डिफरेंट है। एक ये कि हमने ऑडिट कर रहे हैं, ठीक है, उसका, और फिर उसके बाद उसने कहा वैल्यूएशन कर दीजिए। इसमें तो आपको पता है कि वैल्यूएशन एक्सेप्ट करते हुए, नॉन इंश्योरेंस सर्विस एक्सेप्ट करते हुए हमें पता है कि थ्रेट क्रिएट हो रहा है। एक सिचुएशन है पहले नॉन इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर चुके हैं आप, जिसकी वजह से थ्रेट क्रिएट हो रहा है, और उस वक्त दूर दूर तक कोई थ्रेट नहीं था। क्यों नहीं था? वो हमारा ऑडिट क्लाइंट ही नहीं था। अब इसमें आप नोट कीजिए कि जिस साल हमने सर्विस प्रोवाइड की है उसी साल का हम ऑडिट भी कर रहे होंगे। अगर मैं आपसे ये कहता ना कि हम ऑडिट कर रहे हैं और क्लाइंट ने हमें कहा है कि ये वैल्यूएशन सर्विसेज प्रोवाइड कर दें, आप फौरन कहते हैं सर ये सीधा सीधा सेल्फ रिव्यू थ्रेट है।
और ये वैल्यू, ये वो केस है एज ऑडिटर होते हुए क्लाइंट अगर हमें नॉन इंश्योरेंस सर्विसेज के लिए कहे, जो सेक्शन 600 में डिस्कस किया है। लेकिन ये है कि पहले हम नॉन इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर चुके हैं जिसकी वजह से थ्रेट राइज हो रहा है, और बाद में हम ऑडिट बने हैं, ऑडिट प्रोसीजर हमारे बाद में परफॉर्म होने हैं। ये सिचुएशन सेक्शन 600 में डिस्कस नहीं हुई, ये डिस्कस हुई है, सही आइडेंटिफाई किया उन्होंने 400.31 में। अगर आप स्टडी करें ना 400.31 का ए वन, उसमें वो क्लियरली बता रहा है threat to independence are created if a non insurance service was provided to an audit client during or after the period covered by financial statement. यानी जिस साल का हम ऑडिट कर रहे हैं उसी साल में नॉन इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड की थी हमने, but before the audit team begins to perform the audit, लेकिन उस वक्त ऑडिट टीम ऑडिट नहीं कर रही थी, उसने ऑडिट शुरू भी नहीं किया था। यानी नॉन इंश्योरेंस सर्विस जिसकी वजह से थ्रेट राइज हो रहा है वो पहले परफॉर्म की और ऑडिट प्रोसीजर बाद में परफॉर्म किए, यानी at time of start of audit, at time of acceptance of audit threat create हो रहा है। ये हमारा 600 में नहीं जाएगा, ये 400.31 में आएगा।
सर इसमें तो अपॉइंटमेंट नहीं डिस्कस करनी चाहिए। यहाँ पे तो वो कह रहा है कि हम मतलब ये अपॉइंटमेंट के बाद की कहानी वो बता रहा है इसमें 400.31 में।
नहीं, यहाँ पे वो स्पेसिफिकली उस सिचुएशन से रिलेटेड कहानी बता रहा है हमें। वो, वो हमें ये तो कह नहीं रहा कि आप हमें बताएं एक्सेप्टेंस प्रोसीजर के बारे में, इसको एक्सेप्ट करना है कि नहीं।
सर
नहीं, आप क्या करेंगे, कहेंगे कि इसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए ऑडिट?
नहीं सर, मैं मतलब ये कह रहा हूँ कि एक्सेप्टेंस से रेलिवेंट, मतलब इसकी एक्सेप्टेंस के हमें प्रोसीजर नहीं बताने चाहिए कि जो उस पर रेलिवेंट हो, क्योंकि ऊपर वाले पैरे में वही कह रहा है कि अपॉइंटमेंट के लिए।
एक्सेप्टेंस से रिलेटेड बिल्कुल ठीक है। एक्सेप्टेंस, इन्होंने कहा सर एक्सेप्टेंस के वक्त थ्रेट अराइज हो रहा है, एक्सेप्टेंस के वक्त थ्रेट अराइज हो रहा हो, वो हमने अलग जनरल पढ़ा हुआ है acceptance change in professional appointment वाले सेक्शन में, 100% ठीक।
yes.
एक्सेप्टेंस का इशू ही डिस्कस करेंगे, लेकिन मेरा क्वेश्चन सिंपल, एक्सेप्टेंस का जनरल इशू डिस्कस करेंगे या जो उसने केस स्पेसिफाई किया हुआ है उससे रिलेटेड? अगर स्पेसिफिक केस से रिलेटेड गाइडेंस अवेलेबल है तो हम स्पेसिफिक इशू को एड्रेस करेंगे ना, ठीक। ये जनरल एक्सेप्टेंस नहीं कर रहा, ये acceptance in the context of non insurance service की बात कर रहा है, और उसके बारे में जो गाइडेंस अवेलेबल है हम उसी को लिखेंगे। बी, बी के ऊपर चलें। अब ये भी अगर आप सही पैराग्राफ पे नहीं पहुंच सके ना तो फिर आज के लेक्चर में आपने कुछ नहीं सीखा। ये आपका चैलेंज क्वेश्चन है, अगर ठीक कर लिया तो चले कम से कम एवरेज लेवल के ऊपर हम पहुंच गए।
ये पांचवी एग्जांपल पांचवी एग्जांपल
क्या कह रहे हैं?
सर वो कह रहे पांचवें एग्जांपल कह रहा थोड़ा और अच्छी बात।
नहीं ये पाँच नहीं है।
ये थ्रेट्स है। ये ये तो सेफगार्ड है। अगर
जी पहुंच गए मेरे भाई, कौन सा पैराग्राफ है?
Yes, sir. Three ten point four.
Three ten point four. और एग्जाम्पल कौन सी है जिस पे ये केस बेस कर रहा है? फिफ्थ है, ठीक है, पांचवी है। अच्छा मुझे बताइए, क्या हम दोनों लिस्टेड कंपनीज का ऑडिट कर सकते हैं जिनका आपस में झगड़ा चल रहा है? इसका जवाब कहाँ पे लिखा है? ये तो एग्जाम्पल आपने ढूंढ ली ना, जिससे पता चल गया ये वाकई कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का क्वेश्चन है। लेकिन इसका जो आंसर है, जो हमने, अ, इसमें डिस्कशन करनी है थ्रेट्स की, सेफगार्ड की, वो इस पैराग्राफ में तो नहीं है थ्री टेन पॉइंट फोर में। वो कहाँ पे है? नहीं एक मिनट आ रही, वो कहाँ पे है? वो कहाँ पे है? ये थोड़ी छापेंगे, ये तो उसने एग्जाम्पल्स दी हुई हैं। ये तो मैंने इसलिए आपसे पूछा कि आइडेंटिफाई हो जाए, कंफर्म हो गया मैं। उसने थ्रेट्स और सेफगार्ड कहाँ बताए हुए हैं?
सर जी अब ये बातें आपकी याद है तो वो फिर इधर जाने के बजाय खुद लिख दें।
अगर ये भाई कह रहे हैं सर अगर इतनी बातें याद हों हमें तो फिर इधर कोड की तरफ जाने की बजाय हम खुद से ज़बानी ना लिख दें।
आपकी बातें याद हैं।
अगर आपने इतना कोई कोड ऑफ एथिक्स पढ़ा हुआ है तो लिख दें, लेकिन बेहतर ये है, बेहतर ये है कि आप थ्रेट्स को मिक्स कर सकते हैं, सेफगार्ड को मिक्स कर सकते हैं।
तो लेकिन
बेहतर ये है कि आप थोड़ा सा ढूंढ लें। ये प्रैक्टिस किस लिए करवाई जा रही है आपको? इसीलिए कि एग्जाम में केस स्टडी से करेक्ट पैराग्राफ तक पहुंचने में आपको एक मिनट लगे, ठीक है।
हम्म।
अगर आप एक मिनट के अंदर अंदर आपने केस क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन से रेलिवेंट पैराग्राफ पे पहुंच गए, आप विनर हैं इस क्वेश्चन के, और वहां से आपने हाईलाइट की होगी, रेलिवेंट छाप दे, क्योंकि फिर भी बेहतर, मतलब अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिक इशू डिस्कस हुआ है ना, उसमें जजमेंट अप्लाई ना करें, ये बेहतर है।
नहीं सर मुझे आपकी बातें याद हैं।
अब मैं उधर जाने के बजाय वो बातें हाँ जी।
मेरी बातें ठीक है, याद हैं, लेकिन बेहतर यही है फिर भी।
फिर भी उधर
फिर भी उधर चले जाए एग्जाम में एक दफ़ा देख लें भाई, एक मिनट से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला,
यस ठीक है सर।
ठीक है।
इसके बारे में
हाँ, अगर वो ना मिले उसमें फिर आप जजमेंट की बेस पे कर सकते हैं।
हम्म।
तो इसमें कौन सा पैराग्राफ है भाई? Three ten point Eight highlight किया हुआ है आपने।
eight. जी सर।
चलिए
ये किया
नेक्स्ट, नहीं मेरा हाल कंप्लीट हो गया, हाँ बस ये कंप्लीट हो गया जी। एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा कि शायद प्रीवियसली कोई था बिजनेस रिलेशनशिप वाला, जिसमें उसने हमारे सीनियर के भाई से कुछ सर्विस ली थी क्लाइंट ने। ये कौन सा क्वेश्चन था?
सर विंटर सत्रह।
ये बी।
यही वाला था, हाँ जी। इसमें भाई कह रहे हैं कि अभी सिर्फ बात हो रही है, सर्विस नहीं उसने ऑब्टेन की थी।
Client however, now has approached another customer.
Approach another, नहीं हाँ अप्रोच कर लिया ना उसने, matter with the custom authority would be resolved shortly, Dell has agreed to pay. हाँ जी, अभी उनकी आपस की ट्रांजैक्शन की अरेंजमेंट्स एग्री हो गई हैं, ठीक है, कह रहे ट्रांजैक्शन अभी जल्द ही सेटल हो जाएगी। तो इसमें हमने देखें ट्रांजैक्शन हुई नहीं है, लेकिन अरेंजमेंट्स हो गई स्टार्ट, या कम अज़ कम उनकी आपस की अंडरस्टैंडिंग हो गई, तो हमने इसमें स्टिल थ्रेट्स को आइडेंटिफाई कर देना है। आपको इसकी एक एग्जांपल बताता हूँ। कुछ केस स्टडी में उसने कहा कि क्लाइंट, अब गिफ्ट वाली आए तो नहीं हमारी प्रैक्टिस में, लेकिन आपको पता है कि गिफ्ट वाला भी एक सेक्शन है, सिचुएशन है, जिसमें अगर क्लाइंट हमारे ऑडिट टीम को गिफ्ट दे तो इससे सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट राइज होता है, और हम कहते हैं कि सिग्निफिकेंट गिफ्ट को एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। एक क्वेश्चन में उसने कहा जी उसने सिग्निफिकेंट गिफ्ट दे दिया और टीम मेंबर ने एक्सेप्ट कर लिया। हमने कहा जी इससे सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट अराइज होता है, फैमिलियरिटी थ्रेट अराइज होता है, सिग्निफिकेंट, ऐसे टीम गिफ्ट को वापस कर दें, टीम मेंबर को इससे इंगेजमेंट से रिमूव कर दे, उसके काम का क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू करवा दे। ये बात समझ आती है। एक क्वेश्चन में उसने कहा कि गिफ्ट अभी दिया नहीं, क्लाइंट ने सिर्फ ऑफर किया है कि आप हमसे गिफ्ट ले ले, क्लाइंट ने सिर्फ ऑफर किया है कि गिफ्ट ले ले, या हमारी जो गुड्स है हमारी वो सब्सिडाइज रेट पे आप भी खरीद ले, ऑफर किया है सिर्फ, अभी खरीदी नहीं गई चीजें। क्या हमें इस तरह की सिचुएशन में थ्रेट आइडेंटिफाई करना चाहिए, सिग्निफिकेंस को डिस्कस करना चाहिए, सेफ गार्ड बताने चाहिए? इसका जवाब है यस। हालांकि अभी ट्रांजैक्शन क्लाइंट ने तो सिर्फ ऑफर किया है, लेकिन एग्जाम में उसका इस इश्यू को डिस्कस करना, इसका मकसद क्या है? इसके ऊपर उसने क्वेश्चन बनाया, इसका मकसद क्या है कि हम डिस्कस करें इसके बारे में।
कि अगर अब, लेकिन उसमें हमारा स्टाइल थोड़ा सा चेंज हो जाता है। हम ये कहते हैं कि अगर हमारी टीम ने इसको एक्सेप्ट कर लिया, अगर कर लिया तो फिर ये थ्रेट राइज होगा, ये वैल्यूएशन होगी उसकी और ये सेफ गार्ड होंगे। लेकिन थ्रेट डिस्कस करना है। इस क्वेश्चन में वो कह रहा है अभी अरेंजमेंट चल रही है, अगर ये अरेंजमेंट की बात ना ना करता, सिर्फ इतना ही कह देता कि हमारे टीम मेंबर ने क्लाइंट को ऑफर किया है कि जी मेरा भाई है वो भी आपका काम करवा देगा, सिर्फ इतनी बात करता। हालांकि बात उससे आगे चल पड़ी है, कंप्लीट नहीं हुई लेकिन उससे आगे। अगर सिर्फ वो इतनी भी बात करता ना कि हमारे टीम मेंबर ने उसको ऑफर किया है, स्टिल हम सिमिलर सिचुएशन डिस्कस कर रहे होते हैं कि थ्रेट राइज हुआ और इसके ऊपर सेफ गार्ड और सिग्निफिकेंस। क्लियर? अच्छा, ये थे हमारी थोड़ी सी प्रैक्टिस। इस प्रैक्टिस में हमने क्या सीखा है, हमने सिर्फ अप्रोच सीखने की कोशिश की है कि किस तरीके से एग्जाम में हमने Code of Ethics का क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। तो भैया बताइए, कंक्लूडिंग, कंक्लूडिंग की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हमने एग्जाम में क्या देखना है क्वेश्चन में, कि Code of Ethics का क्वेश्चन है भी कि नहीं।
कि Code of Ethics का क्वेश्चन है कि
दूसरे नंबर पे क्या देखना है, सिचुएशन को एनालाइज करना है।
सिचुएशन
सिचुएशन हमने पढ़ी, ये हमारा माइंड हमें बताएगा कि ये सिचुएशन हमने Code of Ethics में पढ़ी है कि नहीं पढ़ी, और वो उसी सूरत में माइंड बताएगा अगर आपने एक दफा Code of Ethics पढ़ा होगा। Code of Ethics हमने पढ़ा हुआ था, हमें पता चल गया कि गिफ्ट की बात कर रहा है, हमें पता चल गया कि हमारा एक टीम मेंबर का क्लाइंट के साथ, अ, लीगल केस कोई कोर्ट में चल रहा है। ये वाली कहीं पे कंसेप्ट डिस्कस हुआ कि नहीं हुआ बताइए? हमारे टीम मेंबर का क्लाइंट के डायरेक्टर के साथ कोई डिस्प्यूट चल रहा है किसी प्रॉपर्टी केस का। हमने चले पहले देख लिया Code of Ethics का क्वेश्चन है, फिर हमने देख लिया कौन सी सिचुएशन है, सिचुएशन Code of Ethics में डिस्कस हुई है। हमने इन तीनों में से किसी एक सफ़े पे गए और उस सिचुएशन का पेज नंबर देख लिया। नेक्स्ट क्या करना है हमने, उस सेक्शन के बाद उसका पैराग्राफ ढूंढना है।
सेक्शन के बाद उसका पैराग्राफ।
जब आप उस पेज नंबर पे पहुंच जाएंगे ना जो इस लिस्ट वाले पेजेस पे है, तो आपको नजर आएगा उसमें उसने डिफरेंट वेरिएशन डिस्कस की हैं जो कि सारी की सारी उसी सेक्शन से रिलेट करती हैं। जैसे कभी इमीडिएट फैमिली मेंबर, कभी क्लोज फैमिली मेंबर, कभी क्लोज रिलेटिव, कभी ऑल ऑडिट क्लाइंट्स के लिए है, कभी लिस्टेड क्लाइंट्स के लिए है। ठीक है, तो हमने फिर देखना है कि स्पेसिफिकली केस में उसने किस वेरिएशन को डिस्कस किया है। जिस स्पेसिफिक वेरिएशन को उसने केस में डिस्कस किया है हमने वो रेलिवेंट पैराग्राफ ढूंढना है, और जहां पैराग्राफ मिल गया हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। उसके बाद सिर्फ हमने जो हाईलाइटेड मैटर है उसको तरीके सलीके से हमने अपने आंसर शीट पे उतारना है, और उसके लिए हाईलाइट होना भी ज़रूरी है। क्लियर? चलिए, अब ये तो खैर मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया क्योंकि मकसद था आपको अप्रोच समझाना। अब मज़ीद जो आपको कुछ प्रैक्टिस वो उसमें दी गई है और आपको एक्सेल की शीट भी दे दी गई, पास्ट पेपर भी आपके पास मौजूद है। आप इस अप्रोच को मज़ीद निखारें, कोई तीन चार पाँच क्वेश्चन खुद से भी करने की कोशिश करें और सोल्यूशन के साथ कंपेयर करें कि क्या आप सही पैराग्राफ पे पहुंच रहे हैं कि नहीं पहुंच रहे। अगर आप सही पैराग्राफ पे पहुंच रहे हैं इसका मतलब है Code of Ethics आपका तैयार।
ठीक है जी, चलिए आज का लेक्चर फिर ख़त्म करें यहाँ पे। आज का लेक्चर यहाँ फिर ख़त्म करते हैं। अल्लाह हाफिज़।